दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल इडू साला में आज की वीडियो में हम लोग NCRT नोट्स की सीरीज से समान बिग्यान में फिजिक्स देखने वाले हैं ठीक है आज हम लोग फिजिक्स देखेंगे इसका देखिए इतिहास में प्राचीन भारत मध्यकालीन भ तो फिजिक्स में देखिए इसमें 15 चेप्टर है कुल 15 चेप्टर है तो आज की वीडियो में हम लोग फिजिक्स का पांच चेप्टर देखने वाले हैं ठीक है पांच चेप्टर में आपको चेप्टर वन मात्र के ओमापन मिल जाएगा गति मिल जाएगा बल्यम न्यूट करते इस्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बिल आइकन को प्रेस कर दिजेगा ताकि आपको नए-नए वीडियो मिलता रहे हैं और वीडियो को लाइक किया कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और हमारे साथ बने रहे हैं आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए नए-नए वीडियो लाते हैं तो चलिए फिर श्टार्ट करते हैं बहुत तेक विज्ञान तो चलिए भौतिक विज्ञान में हम अपनी विशय सूचियां देखते हैं जिसमें हमारा पहला चेप्टर है मात्रक तता मापन जिसके अंतरकत हम पढ़ेंगे भौतिक राशियां मात्रकों का वर्गी करण मात्रकों की प्रणाली मूल मात्रकों की परिभाशा है पूरक मात्राओं की मात्रकों की परिभाशा है तता अन्य वैवारिक मात्रक आप ये देख सकते हैं कि ये जो हमारा content है, ये कहां कहां से लिया गया है, किन किन chapter से और किन class से, तो आई ये start करते हैं, बहुतिक राशियां, ऐसी सभी राशियां जिने एक नियत संख्या द्वारा व्यक्ष किया जा सकता है, तता पृतियाक शूप से मापा जा सकता है, वै बहुतिक राशियां कहलाती है, उधारन के तौर पर है बल, दूरी, ताप, आधी, बहुतिक राशियां तीन प्रकार की होती है, आई ये देखते हैं, fundamental राशियां, मूल राशियां, ऐसी बहुतिक राशियां जो अन्य राशियों पर निर्वर नहीं होती है, वैं मूल लम्बाई समय ताप, जोती तीव्रता विद्व PT पदार्थ की मात्र logo ड़ो भेत विन टम्राशिय आर्ध्र पर व्याते भोई होती हैं जो मूल लाशियों निर्बर होती है युद्बर मूल लाशियों के साहेता से विन की जा सकती है 5-7 ंशी आधि वित्पन राशी को माप करने की एक विधी बताई गई है आईए देखते हैं जैसे कि आयतन अगर मापना हो तो लंबाई गुणा चोड़ाई गुणा उचाई हम लेते हैं तो यहां हम चोड़ाई और उचाई को यदि एक समान है लंबाई के समान ही है इसको भी हम अगला है पूरक राशिया मूल राशियों तथा वित्पन राशियों के अत्रिक दो अन्य भातिक राशिया भी होती है जैने पूरक राशिया कहते हैं उधारन समतलकोन तथा घनकोन आधी आईए अब हम देखते हैं भातिक राशियों को दिशा और परिमान के अधार पर न इसे की द्रव्यमान, लंबाई, समय और चाल आदी लेकिन सदिस राशियों में ऐसी भोतिक राशियां जिने व्यक्त करने हैं तो दिशा और परिमान दोनों की ही आविशक्ता होती हैं उन्हें हम सदिस राशिया कहते हैं उधारन के तौर पर विस्थापन वेक त्वरन आदी महतिक राशियों का जो मापन हैं आएए देखते हैं मानक मात्रक, स्टेंडर्ड यूनिट जो है इसका जिस भोतिक राशिय का हम में मापन करना होता है उसकी निश्चित मात्रकों मानक मात्रक कहते हैं प्राचीन काल में पैर की लंबाई, उंगली की चोड़ाई और तथा एक कदम की दूरी इन सभी मापों के मात्रक के रुप में समानेता उप्योग होता था उधारन के तोर पर है लंबाई का मात्रक मीटर तथा द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम में लंबाई का जो मात्रक हम लेते हैं वो मीटर में लेते हैं और द्रव्यमान का जो मात्रक हम नम्रीकल वैल्यू क्या है यह भौतिक राशी के परिमान को व्यक्त करता है यह दर्शाता है कि भौतिक राशी के परिमान में उस मात्रक उसका मात्रक कितनी बार सम्मिलित है जैसे चात्र का द्रवेमान 40 kg है इसका आथ है कि चात्र का द्रवेमान मात्रक किलोग्राम से 40 गु प्रियुक्त मात्रकों को मूल मात्रक कहते हैं, यह मात्रक एक दूसरे से पूर्णता सुतंत्र होते हैं, उधारण के तौर पर किलोग्राम, मीटर, सेकेंड, केल्विन, कैंडिला, एंपियर तथा मूल, व्यूत्पन मात्रक, व्यूत्पन राशियों को व्यक्त करनी के लिए प्रयोक्त मात्रक को विद्व Other people को प्राप्त करनी के प्रकिरिया लुए समझने में हम भूतिक राशी चाल के मात्रक बट्टे में समय का मात्रक होता है बराबर मीटर बट्टे में सेकेंड कितने मीटर हुए और कितने समय समय जो है वो हम सेकेंड में लेते हैं और दूरी को मीटर में पूरक मात्रक जो है पूरक राशियों को व्यक्त करने के लिए प्रिवक्त मात्रकों को पूरक मात्र ना ही मूल मात्रक है और ना ही वियुत्पन मात्रक है उधारण के तौर पर रेडियन और स्टे रेडियन मात्रकों की प्रणाली है 1790 में फ्रांसिसियों ने मापन की एक मानक प्रणाली की रचना की जिसे मेटरी पद्धिती मैट्रिक सिस्टम कहते हैं परंतु आजकल भौति लंबाई का मात्रक सेंटीमीटर दर्व्यमान का मात्रक ग्राम तथा समय का मात्रक सेकेंड होता है फॉर्म में मूल मात्रकों की SI प्रणाली जो है International System of Fundamental Units उप्रोक्ष प्रणाली के अत्रिक मात्रकों की एक अन्य प्रणाली है जिसे SI प्रणाली कहते हैं संपूर्ण विशु में इसी प्रणाली का उप्योग किया जाता है इस प्रणाली में साथ मूल मात्रक तथा दो पूरक मात्रक को सम्मिलित किया गया है आईए देखते हैं तो ये हैं हमारी मूल मात्रक बहुतिक राशियां उनके मात्रक और उनके संकेत मूल राशियां जो है लंबाई का जो मात्रक है वो मीटर है और उसका संकेत M द्रविमान का मात्रक किलोग्राम संकेत केजी समय का मात्रक सेकिंड S विद्धुध हारा एंपियर में और संकेत A ताप का कैल्विन K जोती तीवृता कैंडिला से पदार्थ की मात्रक मोल से मूल मात्रकों की परिवाशा मीटर एक मीटर वह दूरी है जिसे प्रकाश निर्वात में एक सेकेंड के 29 कडोड ये एक सेकेंड रुकिएगा 29 कडोड 97,92,458 वे भाग में तै करता है किलोग्राम परमानवी स्केल पर एक किलोग्राम मात्रा C12 कारवन के 5.0188 गुना 10 की पावर 25 परमानओं के द्रव्यमान के बराबर होती है सेकेंड सेकेंड CGM 133 का परमानओ 133 का परमानओ परमानओ घडी में जितने समय में 9 अरब 19 करोड 26,31,770 कंपन करता है वे समय एक सेकेंड कहलाता है एमपीर एक एमपीर वे विद्धुधारा है जो कि निर्वात में 1 मीटर की दूरी परिस्तित 2 सीधे अनंत लंबाई के समानांतर तारों में प्रवाहित होने पर प्रतेक तार की मीटर लंबाई पर तारों की बीच 2 गुना 10 की पावर माइनस 7 न्यूटन का दाव उत्पन करती है कैंडिलार किसी दिशा में 540 गुना 10 की पावर 12 हर्टेज आविर्ती वाले श्रोथ की जोती तीवरता है जो उस दिशा में एक बट्टे 683 वाट प्रती स्टे रेडियन की विकिरण तीविता का एक वर्णिय प्रकाश उर्जित करता है कैल्विन सामान ने वायू मंडली दाव पर गलते हुए बर्फ के ताप के अंतर के सौवे भाग को एक कैल्विन कहते हैं जिसमें उस पदार्त के अव्यवों की वही संक्या जितनी कार्बन 12 के 0.0.15 kg में प्रमाणू की संक्या होती है पूरक मात्र को की परिभासा है एक रेडियन वह कोन है जो किसी वृत में वृत की त्रीज्या के बराबर और एक चाप व्रयत के केंद्र पर अंत्रित करता है एक रेडियन कोंग 57.03 गोलिये के रेडियन कोंगा इसी आधं सकते हैं एक देख सकते हैं आप आप और उसके अलावा भी कुछ अतिरिक मात्रक है यह आप एक नजर डाल लेंगे इस पर लंबाई के अन्य मात्रक देखते हैं बहुत बड़ी एवं अत्यांत सूक्ष्म लंबाई के मापन के लिए हम लंबाई के कुछ विशिष्ट मात्रक प्रियोग मिलाते हैं जिनका वर्णा नीचे हैं देखते हैं खगोलिय मात्रक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स AI जो कहते हैं सूर्य के केंद्र से प्रित्वी के केंद्र के मद्दे की ओसत दूरी एक खगोलिय मात्रक अर्थात एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स कहलाती है एक AI इक्वल्स टू होता है एक दशमलव चार नौच्छे गुना में 10 की पावर 11 मीटर इसे हम 1.5 गुना में 10 की पावर 11 मीटर भी लिख सकते हैं प्रकाश वर्ष लाइट इयर प्रकाश वर्ष द्वारा निर्वात एक वर्ष में तै की गई दूरी को एक प्रकाश वर्ष कहते हैं तो इसको मापने के लिए हम क्या करते हैं प्रकाश की चाल गुना समय एक वर्ष का पूरा लेते हैं तो इसे हम नापते हैं इस तरह से 3 गुना 10 की पावर 8 गुना 365 गुना 24 गुना 60 गुना 60 60 मिनट, 60 सकेंड, 24 गंटे, 365 दिन और ये हमारा 10 की पावर 8 गुना 3 इसका हमारा टोटल आ जाता है 9.461 गुना में 10 की पावर 15 मीटर पारसेक एक पारसेक वह दूरी है जो एक खगोली मात्रक दूरी के चाप के रूप में होने पर एक आर्क सेकेंड, एक आर्क सेकेंड का कुन बनाने पर प्राप्त होती है तो इसको मापने के लिए हम क्या करते हैं एक पास्कल बराबर 3.26 प्रकाश वर्स अर्थाद 3.26 गुणा में 9.461 गुणा 10 की पावर 15 मीटर इकवस टू 3.08 गुणा में 10 की पावर 16 मीटर प्लंबाई के जो छोटे मातरक होते हैं मीटर से छोटे मातरक तो वो हमें इस तरह से मापे जाते हैं एक डेसी मीटर इकवस टू होता है एक बट्टे 10 मीटर अर्थाद 10 की पावर माइनस 1 मीटर एक सेंटी मीटर होता है एक बट्टे 100 मीटर अर्थाद 10 की पावर माइनस 2 मीटर एक मिली मीटर होता है एक बट्टे 1000 मीटर अर्थाद 10 की पावर माइनस 3 मीटर एक माइक्रोन अत्वा एक माइक्रो मीटर जो होता है वो होता है एक्वल्स टू 10 की पावर माइनस 6 मीटर एक नैनो मीटर होता है एक्वास टू 10 की पावर 9 मीटर, एक एंग स्ट्रॉम होता है, 10 की पावर minus 10 मीटर और एक फर्मी होता है, 10 की पावर minus 15 मीटर मीटर से जो बड़े मात्रक होते हैं, उन्हें हम कैसे मापते हैं? एक डेका मीटर होता है इक्वस टू 10 मीटर इसे हम 10 की पावर 1 मीटर भी कह सकते हैं एक हेक्टो मीटर इक्वस टू होता है 100 मीटर और इसे हम 10 की पावर 2 मीटर भी कह सकते हैं एक किलो मीटर होता है 1000 मीटर अर्थात 10 की पावर 3 मीटर 1.0 M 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 3048 मीटर भी दले सकते हैं एक गज में 3 फुट इक्वल्स टू 0.9144 मीटर भी होता है एक नौटिकल मीज में 1852 मीटर होते हैं द्रव्यमान के अन्य मात्रक जो होते हैं द्रव्यमान पदार्थ का एक अधार्बूत गुण है यह ताप दाप या इस्थिती पर निर्भर नहीं करता है द्रव्यमान के छोटे तथा बड़े मात्रकों का वर्णन आएए देखते हैं एक हेक्टोग्राम बराबर होता है 100 ग्राम एक्कवस्टो हम से लिख सकते हैं 100 गुना 10 की पावर माइनस 3 किलोग्राम बराबर 10 की पावर माइनस 1 किलोग्राम एक डेकाग्राम होता है 100 ग्राम बराबर 10 गुना 10 की पावर माइनस 3 किलोग्राम एक्कवस्टो हम इसे 10 की पा एक ग्राम होता है एक बट्टे 10 ग्राम या 10 की पावर 1 ग्राम या 10 की पावर माइनस 4 किलो किलो ग्राम एक सेंटी ग्राम होता है एक कवट्टे 100 ग्राम बराबर 10 की पावर माइनस 2 ग्राम या 10 की पावर माइनस 5 किलो ग्राम में एक मिली ग्राम होता है एक बट्टे 1000 ग्राम 10 की पावर माइनस 3 ग्राम भी कह सकते हैं और किलो ग्राम में 10 की पावर माइनस 6 किलो ग्राम एक माइक्रोग्राम होता है 10 की पावर माइनस 6 ग्राम और किलोग्राम में 10 की पावर माइनस 9 ग्राम एक नैनोग्राम होता है ग्राम में 10 की पावर माइनस 9 और किलोग्राम में 10 की पावर माइनस 12 एक पीकोग्राम होता है ग्राम में 10 की पावर माइनस 12 और किलोग्राम में 10 की पावर माइनस 15 एक प्रवाणू द्रव्यमान मात्रक जो होता है वो होता है एक दशमलग छे छे गुना में 10 की पावर माइनस 27 किलोग्राम एक केरेट होता है इककोल्स टू 200 मिलीग्राम के इसे हम 10 की पावर 3 कीलोग्राम या 10 कोईटल भी कह सकते हैं ये इककवल ही होता है एक मेगा ग्राम होता है दस की पावर 3 किलोग्राम, एक गीगा ग्राम होता है दस की पावर 6 किलोग्राम, एक टेरा ग्राम होता है दस की पावर 9 किलोग्राम, एक सिलग होता है 14.57 किलोग्राम, एक सौर दरव्यमान होता है 1.989 गुनामित 10 की पावर 30 किलोग्राम, और एक च समय का प्रमाण विये मानक प्रियोग करते हैं जो CGM प्रमाणु में उत्पन आवर्थ कम्पनों पर आधारित है इसे प्रमाणु घरी अटोमिक प्लॉक कहते हैं आएए देखते हैं समय के छोटे वा बड़े मात्रक समय के छोटे मात्रक निम्न है समय के बड़े मात्रक जो होते हैं एक मिनट में 60 सेकंद एक घंटा 60 मेनट थीं जो साट केंद भी होते हैं एक दिन में 24 घंटे होते हैं कुल मिलाके 86,400 सेकंड होते हैं एक वर्ष में 305 दिन होते हैं 3005 को हम मल्डिप्लाइ करेंगे तो 3.15 गुना 10 की पावर सात शेकंड से एक लीप वर्ष में 366 दिन होते हैं तो 100 वर्षों के समय को एक सताब दीखेते हैं ये तो हमें पता ही है आई अन्य वेवारिक मात्रक देखते हैं सामाने प्रियोग के लिए ऐसा ही मात्रकों के तरीक कुछ अन्य मात्रकों को अभी प्रियोग किया जाता है जिनका वर्णन है छेत्रफल के मात्रक एक बन इक्वल्स टू होता है टेन की पावर माइनस 28 मीटर स्क्वेर एक हेक्टेर इक्वल्स टू होता है टेन की पावर 4 मीटर स्क्वेर आयतन के मात्रक जो होते हैं वो एक लीटर में 10 की पावर माइनस 3 सेंटी मेटर क्यूब होता है रथा 10 की पावर माइनस 3 मीटर क्यूब एक गेलन में 3.7824 नीटर USA में और 4.546 लीटर UK में होता है एक बैरल में 158.987146 लीटर होते हैं दाब की मात्रक होते हैं 1 Pascal बराबर 1 Newton बटे में मीटर स्क्वेर, एक बार बराबर 1 Y U मंदलिय दाब, एक वाइउ मंदलिय दाब, एक वाइउ मंदलिय दाब, हम कह सकते हैं 1.01 गुना में 10 की पावर 5 Pascal, एक आरू होता है 10 की पावर माइनस 7 J, उर्जा की मात्रक है उसमें 1 किल गुना में 10 की पावर 6 J, एक इलेक्ट्रोन वोल्ट होता है 1.6 गुना में 10 की पावर माइनस 19 J, शक्ति का मात्रक एक अश्व शक्ति, होर्स पावर होता है एक कोल्स टू 746 वाट, यह देख सकते हैं, महत्रपूर्ण उपसर्ग और उनके संकेत, एक नजर आप इसंपे भी डाल लेंगे, वीमा किसे कहते हैं, वीमा किसी बहुतिक राशी की विमाये उन घातों को कहते हैं, जिनने उस राशी को व्यक्त करने के लिए मूल राशियों पर चढ़ाना पड़ता है, बहुतिक राशी को उनकी वीमिय सूत्र के बराबर लिखने पर प्राप्त समिकरन को पूस राशी का वीमिय स्वमिकरण कहते हैं यह देख रहे हैं अब यह है स्क्वार जो कहते हैं कि स्क्वार क्यूब यह सारे वीमिय सूत्र है आए एक नजर आप इन सब पर डाल लेंगे यह कुछ अत्रिक तत्थे हैं एक्स्ट्रा फैक्ट्स जो की अब तमिल आणू बोर्ड से लिए गए हैं एक नजर इन पर भी डाल लेते हैं बहुतिक राशी का मान होता है इक कस्टू संख्यात्मक राशी गुना में मात्रक प्रतेक गज को 24 बराबर भागों में बाटा जाता था तता प्रतेक भाग को वसूज कहा जाता था भारत में द्रवेमान के मात्रक के रूप में प्रियोग होने वाले मात्रक में रती, मसा, तोला, छटाक, सेर तता मन थे प्राचीन काल में मापन के लिए मानव शरीर के अंगों का अपयोग किया जाता था परन्तो इससे विरोध तथा दुविधा उत्पन होती थी क्योंकि ये एक रूप होने के कारण उन परिमानों को प्रदान करते थे जो पुनः प्रयाप पे नहीं थे सन 1875 में एक अंतर रास्ट्री संधी पर हस्ताक्षर हुए जिसे मोटर कन्वेंशन कहा गया सन 1906 में मापतोल की ग्यारवी जनरल कॉनफरेंस में मापतोल की अंतर रास्ट्री पदिती को स्विकार किया गया जिसे SI मात्रक कहा जाता है पृत्वी का द्रव्यमान कितना है 5.97 गुना में 10 की पावर 24 केजी सूरे की त्रीजिया है इकोल्स टू 6.96 गुना में 10 की पावर 8 मीटर एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है 9.1 गुना में 10 की पावर माइनस 31 केजी निकट्तम तारा अल्फा सेंट्रवी सूरे से लगबग 4.3-4 पारसेक दूरी पर है रात को नेत्रों द्वारा दिखाई देने वाले तारे सूरे से 500 पारसेक दूरी पर होते हैं इसरा चेप्टर है गती जिसके अंतर गत हम पढ़ेंगे विराम तथा गती, चाल, वेग, वेग में परिवर्तन की दर, अर्थात त्वरण, गती का ग्राफिय प्रदर्शन, प्रचेप्य गती और अंत में वृतिय गती गती, देख सकते हैं, कंटेंट कहां कहां से लिया गया है दैनिक जीवन में हम कुछ वस्तूओं को विराम अवस्ता में तथा कुछ वस्तूओं को गतीमान अवस्ता में देखते हैं विश्व की प्रतेक वस्तुएं प्रतेक्ष या अप्रतेक्ष रूप से गतिमान रहती है। हमारा चलना, दोडना, साइकिर सवारी, आधी दैनिक जीवन में दिखाई देने वाली क्रियाएं गति के कुछ उधारन है। इसके अत्रिक पर्मानू, अनू, ग्रह, तारे और आकाश गंगा भी गतिमान है। विराम तथा गति में अंतर क्या है। यदि वस्तु की स्थिती में समय के साथ कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो वस्तु की स्थिती विराम अवस्था में कहलाती है। अर्थात मेज पर रखी वस्तू. समय के इस आपेक्ष वस्तू की स्थिति में परिवर्तन को गती कहते हैं, उधारण गतिशील व्यक्ति, बहता जल, अकाशिय पिंड आदी. यदि हम चलती हुई रेल गाड़ी में बैठे, तो हम रेल गाड़ी अत्वा उसमें बैठे अन्य वक्ति के सापेक्ष में विराम अवस्ता में हैं, परन्तु रेल गाड़ी के बाहर खड़े वक्तियों के सापेक्ष में गती शील हैं. इस प्रकार गती तथा विराम अवस्था एक दूसरे के अप्रेक्षिक रिलेटिव हैं एक ही वस्तु किसी प्रेक्षक के विराम अवस्था में हो सकती है जब कि दूसरे प्रेक्षक के लिए गती अवस्था में होगी जैसे कि अभी उपर हमने एक्जामपल देखा गती के प्रकार, तो ये गती के प्रकार देखते हैं आईए, पत की प्रकृति के अनुसार गती के प्रकार है, सरल रेखिये गती, जब कोई वस्तु सरल रेखा के अनुदिश गती करती है, तो वस्तु की इस प्रकार की गती को सरल रेखिये गती कहते हैं, जैसे सीधी चलती ट गुणनन गती रोटेशनल मोशन वह होती है, जो अपने अक्ष के चार और घूमती है तब वस्तु की गती घूंडन गती कहलाती है। लट्टू की गती, फर्ष पर गती करती हुई गेंद सरल रेखिये गती के साथ साथ घूंडन गती भी करती है, आवर्त गती, जब कोई वस्तू किसी निश्चित समय अंत्राल के बाद अपनी गती को दोहराती है, तो इस गती को आवर्त गती कहते हैं, उधारन के तौर पर व किसी वस्तू या कंड की स्तिती के मापन के लिए एक निर्देश बिंदू का चैन किया जाता है, जिसे मूल बिंदू कहते हैं, इस बिंदू का चुनाव स्वेक्षिक होता है, तो इसमें हम कोई भी बिंदू ले लेते हैं, और से हम मूल बिंदू कहते हैं, मूल बिंदू क पर कण की सिती x equals to 0 माना जाता है दूरी किसी वस्तु द्वारा निश्चित समय में तै किये गए पत की लंबाई को दूरी कहते हैं यह एक अधिश राशी है गतिशीर वस्तु के लिए समय बढ़ने पर दूरी का मान सदैव बढ़ता है इसका मात्रक मीटर होता है माना को यह वस्तु मूल बिंदू 0 से अपनी गति प्रारम करती है पहले यह वस्तु बिंदू C तथा B से गुजरती हुई A बिंदू पर पूंचती है तथा फिर वे वस्तु पुना C बिंदू पर आ जाती है तो यह देख रहे हैं 0 से C, B होते हुए A पर गई और फिर मूल बिंदू वापस 0 पर आगे वस्तु द्वरत तैक की गई कुल दूरी क्या होगी O A प्लस A C इकॉल्स टू जो यह दिया हुआ है देटा के अनुसार नंबर के अनुसार 60 प्लस 35 इकॉल्स टू 95 किलो मीटर दूरी को मापने के लिए Odo-Meter यंत्र का प्रियोग किया जाता है विस्थापन किसी गतिशीर वस्तू की प्रारंबिक एवं अंतिमिस्थितियों के बीच की नियुमतन दूरी वस्तू का विस्थापन कैलाती है विस्थापन ऊथिस्राशी है कि मात्रक मीटर होता है माना एक लड़का एक्जामपल दिखा रहे है के अक लड़का पहले पी विस्थापन 3 1-4 km उत्तर दिशा की ओर जाता है तब इसका विस्थापन तो यहां पर've जो हमने टेंथ क्लास में भी पढ़ा होगा मैस में तो उसी के अनुसार इन्होंने निकाला है कि बीक मान निकालने के लिए नहोंने ओ ए मतलब आधार का स्क्वेर प्लस में बी लंब का इसक्वेर कर दिया अंडरूट करके तो यह हमारा आ गया यह हम भी कर सकते हैं एक्जाम जाता है तब फिर वापस आ जाता है तब इस व्यक्ति का विस्थापन शून ने होगा इसके द्वरा तै की गई दूरी कितनी होगी क्योंकि यह दुबारा से वहीं आ गए तो कितनी होगी यह कुल दूरी 20 किलोमेटर दूरी और विस्थापन में अंतर देखते हैं दूरी गतिमान वस्थु द्वरा तै की गई लंबाई दूरी कहलाता है विस्थापन किसी निश्चित दिशा में वस्थु की प्रारंबिक एवं अंतिम इस्थितियों के बीच की दूरी विस्थापन कहलाती है गतिमान वस्तु के लिए दूरी का मान रिनात्मक तथा शून नहीं हो सकता है किन्तु अर्थात दूरी सदेव घनात्मक में होती है लेकिन गतिमान वस्तु के लिए वस्थापन का मान घनात्मक रिनात्मक अत्वास शून नहीं कुछ भी हो सकता है यह पत की आकृती पर निर्भर करती है यह पत की आकृती पर निर्भर नहीं करती है आईए अब एक समान गती और असमान गती से तातपर्रे देखते हैं एक समान गती यदि कोई वस्तु एक नियत समय अंत्राल में नियत दुरी तै करती है तो उसकी गती एक समान गती कहलाती है उधारन के तौर पर यदि कोई बस एक घंटे में 50 km तर दूसरे गंटे में 50 km की दूरी तह करती है तो बस की गती एक समान गती कहलाती है और असमान गती कहलाती है, यदि कोई वस्तु समान समय अंत्रालों में असमान दूरी ते करती है, तो उसकी गती असमान गती कहलाती है, उधारण के तोर पर एक कार का भीड़ वाली गलियों से गुजरना तो था मनुष्य का पार्क में टहलना आदी. चाल, किसी गतीमान वस्तु द्वारा एक आंख समय में तै की गई दूरी को उस वस्तु की चाल कहते हैं, और इसे मापनी के लिए हम क्या करते हैं, पॉर्मूला चाल बराबर दूरी बट्टे में समय अंत्राल, यह एक अदिश राशी है, इसका मात्रक मीटर बट्टे होता है, तथा वस्तु की चाल सदेव घनात्मक होती है, चाल के प्रकार देखते हैं, एक समान चाल, आसमान चाल और आसत चाल, एक समान चाल, जब कोई वस्तु समान समय अंत्राल में समान दूरी तै करती है, तो उसकी चाल एक समान चाल कहलाती है, और जब कोई वस्तु सम तरह तै की गई कुल दूरी तथा कुल समय अवधी के अनुपात होती है इसको हम आपने के लिए क्या लगाते हैं फॉर्मुला और सचाल इक्वल्स टू तै की गई कुल दूरी बट्टे में कुल समय अवधी तच्छनिक चाल किसी विशेश छण पर वस्तू की चाल को उस वस्तू की तच्छनिक चाल कहते हैं वेग गतिमान वस्तू के एकांग समय में निश्चित दिशा में चली गई दूरी अर्थात विस्थापन को वेग कहते हैं वेलसिटी कहते हैं, वेलसिटी वेग एक्वास टू निश्चित दिशा में तै की गई दूरी और बटे में समय अंत्रान, वेग एक सदिस राशी है, इसका मात्रक मीटर बटे में सेकेंड होता है, यदि वस्तु का वेग परिवर्तित कर दिया जाए, तब वस्तु की चाल या गति की दिशा दोनों बदल सकती है, वेग के प्रकार एक समान वेग, यदि कोई गतिशील वस्तु किसी निश्चित दिशा में समान समय में समान रूप से विस्थापित होती है, तो उसका वेग एक समान वेग कहलाता है, औसत वेग किसी गतिमान वस्तु के कुल ब्राप्त होता है अर्थात ओसत वेग इक्वल्स टू कुल विस्थापन बटे में समय अन्त्रान यदि वस्तु का वेग निश्चित दिशा में एक समान दर्से परिवर्तित हो रहा है तो ओसत वेग का फर्मुला क्या होगा प्रारंबिक वेग प्लस अंतिम वेग बटे में 2 तक्षणिगेग किसी ंक्तिमान वस्तू का किसी निश्चित शंड पर वेग केलाता है आए अब चाल और कर देखते हैं गतिशील वस्तू दवारा एकांग समय में तै कीगए दूरी को चाल केते हैं एकांग इ blossoms इंद्ट हैए वश्थापन को स्थू का वेउग कहते चाल एक अधिस्राशी है और वेग एक सदिस्राशी है किसी वस्तू की चाल उसके वेग के परिमान के बराबर अथवा अधिक हो सकती है वेग का परिमान चाल से अधिक नहीं हो सकता औस चाल नियत रहती है औस वेग नियत नहीं होती है शून्ने भी हो सकती है चाल का मान सदय गतिमान वस्तू के वेग में परिवर्तन की दर को तौरण कहते हैं तौरण अर्थात वेग में परिवर्तन बट्टे में लिया गया समय तो यह देख सकते हैं यदि प्रारंभिक वेग को यू से और यू से टी समय में बदलकर वी हो तो वस्तू में उत्परण त्वरण कैसे निकाला जाता है तो यह एक इक वेग माइनस यू बट्टे में टी तौरण एक सदिस राशी है इसका ऐसा ही मत्रक मीटर बट्टे में सेकेंड स्क्वेशर होता है तता इसका घनात्मक शूनने तसका मान जो है वो धनात्मक शूनने तफर अर्थात वेग में गतिशील में के समय के साथ निरंथर विर्दी हो रही है तो वस्तू का त्वरण घनात्मक होगा उधारण के तोर पर प्रित्वी की और गिर्ती हुई वस्तु का वेग बढ़ता जाता है तथा वेग की विपरित दिशा में वस्तु का वेग रिनात्मक होता जाता है अर्थात यदि वस्तु का वेग समय के साथ घट रहा है तो वस्तु का तोरण रिनात्मक ह इसे मंदन अर्थात गिटारडेशन भी कहते हैं उपर की और फेकी गई किसी वस्तु का वेग घटता जाता है तो तवरण की प्रकार देखते हैं एक समान तवरण यदि किसी गतिशील पिंड के वेग में समय में समय अंत्रालों में समान परिवर्तन होता है तो पिंड की गती में उत्पन तवरण एक समान तवरण होता है उधारण के तोर पर पृत्वी की सता की और सुतंत्रता पूर्वगिरते पिंड की गती में उत्पन तवरण एक समान तवरण होता है और समान तवरण यदि समान समय अंत्रालों में किसी पिंड के वेग में परिवर्तन भिन भ पात उसत्वरण कहलाता है तच्छणिक तवरण किसी विशेश छण पर वस्तु की गती में उत्पन तच्छणिक तवरण कहलाता है एक समान तवरित गती के समीकरण देखते हैं कोई वस्तु सीधी रेखा में एक समान तवरण से चलती है तो एक निश्चित समय अंत्राल में समिकर्णों द्वारा उसके वेग द्वारण वा उसके द्वारा तैग की गई दूरी में संबन इस्थापित किये जा सकते हैं जो कि इस प्रकार है यह आप देख रहे हैं यह इस तरह से हम देख सकते हैं एक नजर इन पर डाल लीजेगा यह पूछे जाते हैं कोश्चन में प गुरुत्वा कर्शन और टाइम और यह सारे गती का ग्राफ यह प्रदर्शन किसी गतिमान वस्तु की गती के विसलेशन के लिए दूरी समय विस्थापन समय या वेग समय के मद्धे ग्राफ खीचकर गतिमान वस्तु की स्थितियां किसी भी छण ग्यात की जा सकती है दू दूरी समय ग्राफ का प्रयोग वस्तु की चाल जानने के लिए भी करते हैं, इसको विभिन अवस्थाओं में निम्र प्रकार से व्यक्त किया जाता है, देखते हैं, एक समान चाल से गतिमान किसी वस्तु का दूरी समय ग्राफ समय अक्ष से नियून कोण बनाती हुई एक सरर रेखा होती है, तो यह आप देख रहे हैं, एकस अक्षिस पे दूरी है और वाई अक्षिस पे दूरी है और एकस अक्षिस पे समय हैं, असमान चाल से गतिमान किसी वस्तु का दूरी समय ग्राफ एक टेड़ी मेडी रेखा अत्वा कोई वक्र होता है, यह देख पा रहे है गतिमान वस्तु और ये बढ़ती चाल से मतलब कि ये टेड़ी मेड़ी रेखा हैं जो ग्राफ को दर्शा रही है वो वस्तु की गति दिखा रही है अगला है विराम अवस्था में किसी वस्तु का दूरी समय ग्राफ समय अक्ष के समानांतर एक सरल रेखा होगी ये देख रहे हैं इस तरह से होगी वेग समय ग्राफ समय के साथ वस्तु के वेग में परिवर्तन को वेग समय ग्राफ गरवेक्ट करते हैं इस ग्राफ में समय को एक्स अक्ष पर और वेग को वाई अक्ष पर लेते हैं इसको विभिन अवस्थाओं में ने उन प्रकार से वेक्ट किया जाता है, जब कोई वस्तु एक समान वेग से गतिमान होती है, तो समय के साथ वेग समय ग्राफ की उचाई में कोई परिवर्तन नहीं होगा और X अक्ष के समान अंतरेक सीधी रेखा होगी, ये देख रहेंगे अक्ष के समान अंतरेक सीधी रेखा है, एक समान तवरित गति के लिए वेग समय ग्राफ एक सरल रेखा होती है, ये देख पा रहें हम, एक सरल रेखा, जब किसी वस्तु की गति में असमान तवरण होता है, तब उसका वेग अनिमित रूप से बदलता है, तथा वेग समय समय Г्राफ को एक वक्र के रूप में प्राप्त होता है यह देख सकते हैं हम इस तरीके से पर दर्शित करता है और समान तौरित गती की स्थिती में वेघ समय ग्राफ तेड़ी मेड़ी आक्युत्ति की भी हो सकती है, जैसे कि यह हम देख पा रहे हैं, वेक समय ग्राफ द्वारा घेरे का छेत्रफल से गतिमान वस्तू का विस्थापन ग्याद किया जा सकता है, वेक समय ग्राफ का धाल गतिमान वस्तू के त्वरण को प्रदर्शित कर वस्तु का विस्थापन उसके वेग समय वक्र तथा समय अक्ष के बीच घीरी आकृती के छेत्रफल के बराबर होता है एक समान वेग से गती के लिए वेग समय ग्राफ सरल रिखा ए भी प्राप्त होती है समय T1 वर T2 पर वस्तु का वेग V है तथा वेग समय ग्राफ पर इसक की संगत बिंदु C और D है कि विस्थापन क्यात करना है समय अंत्राल में तो T2-T1 करते हैं अर्थाथ EF आ जाता है और वेग को धार्थ करने के लिए हम क्या करते हैं कि वस्तु का विस्थापन वेग गुने समय अंत्राल करके हम आकृती का छेत्रफर ले आते हैं आपेक्षिक वेग एक वस्तु का दूसरी वस्तु के सापेक्ष समय के साथ इस्थिती में परिवर्तन की दर एक वस्तु का दूसरी वस्तु के प्रती सापेक्ष वेग अत्वा आपेक्षिक वेग कहलाता है यदि यह देख सकते हैं एक समतल में गती यदि किसी वस्तु पर आरोपित बल की दिशा वस्तु के आरंबिक वेग की दिशाम से भिन हो तो वस्तु के वेग का परिमाण एवं दिशा दोनों ही समय के साथ परिवर्तित होते रहते हैं यता वस्तु वक्रपथ पर गती करती है इस प्रकार की गती को समतलिय गती या द्वी विमिये टू डायमेंशनल मोशन कहते हैं उधारण के तोर पर प्राचेप्य गती वर्तिय गती आधी प्राछेप्य गति जब किसी वस्तु को पृत्वी तल अथ्वा उसके समीब किसी बिंदू से किसी प्रारमिक वेग से उर्दवादर से भिन किसी दिशा में फेका जाता है तो वस्तु गुरुत्व के अंतरगत एक वक्रपत के अनुदिश गती करती है वस्तु की इस प्रगार की गती को प्रच्छेप गती प्रोजेक्टाइल मोशन कहते हैं तो यह हम देख पा रहे हैं यह है इस तरह से जिस वस्तु को फेका जाता है उसे प्रच्छेप पे कहते हैं वस्तु का प्रछेपे पत पर वलाया कार पैराबॉलिक होता है तथा यह निम्न कार को पर निर्भा करता है पहला है प्रछेपे का उडेयन काल, वस्तू को प्रछेपे करके तथा उसके वापस पृत्वी पर लोट कराने के मन्ति लगे समय को प्रछेपे का उडेयन काल कहते हैं प्रच्छेपे की उचाई प्रच्छेपे गती के दौरान वस्तु दौरा तै की गई दूरी प्रच्छेपे की उचाई कहलाती है प्रचेपे के परास वस्तु अपने उडेंज काल के दोरान जितनी 36 दूरी तय करती है उसे वस्तु का 36 परास अथवा प्रचेपे परास कहते हैं वृतिय गती, जब कोई वस्तु किसी वृत की परिधी के अनुदिश गती करती है, तो इस गती को वृतिय गती सर्कुलर मोशन कहते हैं, यदि वस्तु एक समान चाल से वृतिय पत पर गती करती है, तब इस प्रकार की गती को एक समान वृतिय गती कहते हैं, उधारन के तौर पर चंद्रमा अबन परित्वी की गति परित्वी की चारों और वृतिया कट्षा को उप्ग्रह searching अधि जब को य वस्तू वृतिया पत्वर नियत चाल से गती करती है तो इसकी गत्या लागतार परिवर्तित होती है लेग में परिवर्तन के केवल गती की दिशा कर सो like AND the वृतिय गती में कोई कण वृतिय पत पर एक चक्कर पूरा करने में जितना समय लेता है वे उस कण का आवर्तकाल कहलाता है इसका मात्रक सेकेंड होता है आविर्ति फ्रिक्वेंसी वृतिय गती में कोई कण वृतिय पत पर एक सेकेंड में जितनी चक्कर लगाता है वे कण की या वुत्ताtek क्या लाती है, इसका मातरक क्या होता है हर टज कोड़िये विस्थापन एक समान्वृत्ययगती करते हुए वस्थू के त्रिज्यय सदिष द्वारा वृत्त के केंदर miner पर अं्त्रित क्या गया कोंड उस वस्थू का कोणिये विस्थापन क्यालाता है इसका जो मात्रक है वो क्या है? रेडियन होता है कोणिये वेग वृतिये गती में किसी वस्तु की समय के सापेक्ष कोणिये विस्थापन में परिवर्तन की दर को उस वस्तु का कोणिये वेग कहते हैं इसका भी मात्रक रेडियन या सेकेंड होता है कोणिये त्वरन कोणिये वेग परिवर्तन की दर को कोणिये त्वरन कहते हैं इसका मात्रक रेडियन बटे में सेकिंड स्क्वेर होता है यह कोणिये वेग की दिशा में परिवर्तन की कारण होता है इसलिए कोणिये वेक की दिशा बदलने के अनुसार समाने ता इसकी दिशा वृत्त की परीदी की अनुदिश मानी जाती है अभी केंद्र त्वरन Centripetal Acceleration जब कोई कण एक समान वृत्तिय गती करता है तब कण के वेक का परिमान नियत रहता है लेकिन उसकी दिशा लगातार बदलती रहती है जिसके कारण वेक की लंबवत दिशा में एक त्वरन कारे करता है जिसकी दिशा सदैव केंद्र की और होती है इस त्वरन को अभी केंद्र त्वरन कहते हैं आए कुछ extra facts देख लेते हैं विस्थापन दूरी के बराबर तब होता है जब वस्तू सरल रेखा पर गती शील है और अपनी दिशा नहीं बदलती है छणिक चाल छणिक वेक का परिमान बताती है लेकिन औसत चाल औसत वेक का परिमान नहीं बताती है आसत विक और चाल से कम या उसके बराबर होता है और समान गती के लिए तुरण उन्ने नहीं होता है यदि ग्राफ की रेखा एक सरण लेखा है तो X अक्ष तथा Y अक्ष के साद 45 डिग्री का कोंड बराती है तो गती सरल रेखिये गती है और दूरी विस्थापन के बराबर है जब कोई वस्तु वृतिय पत पर गती शील है तो अधिक्तम विस्थापन वृतिय पत के व्यास के बराबर होती है और वस्तु द्वारा तैक की गई दूरी समय के साथ बढ़ती है हमारा तीसरा चेप्टर है बल तथा न्यूटन के गती विश्यक नियम जिसमें हम पढ़ेंगे बल, जड़त्व, न्यूटन के गती विश्यक नियम रेखिए समवेग सरक्षन का सिधान, घर्षन, अभी केंदर बल, अपकेंदर बल बल तथा Newton के गती विश्यक नियम Content देख सकते हैं कहां कहां से लिया गया है चलिए स्टार्ट करते हैं अपने दैनिक चीवन में हम देखते हैं कि एक स्थिर वस्तू को गती देने के लिए या गतिशील वस्तु को रोकने के लिए हमें कुछ प्रयास करना पड़ता है अर्थात किसी वस्तु को गती की अवस्था में लाने के लिए हमें उसे खीचना, धकेलना या ठोकर लगाना पड़ता है वस्तु को खीचने, धकेलने या ठोकर लगाने तथा वस्तु को रोकने की इस क्रियाक पर बल की अवधारना आधारित है बल वै बाहिय कारक है जो किसी पिंड के रूप वा आकार या इस्थिती में परिवर्तन कर सकता है वै बल कहलाता है दैनिक जीवन में बल का उपियो किसी पिंड या वस्तु को एक स्थान से उठाकर दूसरे स्थान तक ले जाने में किया जाता है जाधा अंता बल वे धक्का अत्वा खिचाव होता है जो किसी वस्तु में गती या विराम की अवस्था में परिवर्तन करता है या परिवर्तन करने का प्रयास करता है ये इन तश्तवीरों से समझ सकते हैं बल एक सदिश्ट आसी है और इसका SI मातरक Newton तता CGS मातरक Dine होता है बल का अन्य मातरक किलोग्राम माइनस भार भी होता है एक Newton equals to होता है एक किलोग्राम माइनस मीटर बटे में सेकेंड स्कूर या फिर सेकेंड स्कूर बल के प्रभाव किसी वस्तु पर बल लगाने के कारण उसमें उत्पर होने वाले विवन प्रभाव हैं आईए देखते हैं बल लगाने से किसी वस्तु के आकार या आयतन में परिवर्तन किया जा सकता है जस्ते की चादर को मोड़कर उसका आकार बदला जा सकता है गोलाकार गेन का अंडाकार हो जाना, स्प्रिंग का फैलना ये सबी जो हैं किसी स्थिर वस्थू पर बल लगाने से वस्थू गतीमान हो जाती है उधारन के तौर पर रोलर को धक्का दे कर गती शील किया जा सकता है इसी प्रकार गतीमान वस्थू पर गती की विपरीत दिशा में बल लगाने और उसे विरामवस्था में लाया जा सकता बल लगाने पर उसे फिराम वस्ता में लाए जा सकता है अता बल लगाने से वेग में परिवर्तन किया जा सकता है बल किसी वस्तु की दिशा बदल सकता है उधारण के तौर पर फुटबॉल पर ठोकर मार कर उसकी गती की दिशा को बदला जा सकता है बल के प्रकार संपर्क ब पेशिये बल यह बल हमारे शरीर की मांस पेशियों दाला लगता है हमारे मांस पेशियों की क्रिया स्वरूप लगने वाले बल को पेशिये बल कहते हैं पशु भी अपनी सारी क्रिया क्लापों था अन्यकारों को करने के लिए यह पेशिये बल का उपयोग करते हैं घर्शन बल जब कोई वस्तू किसी दूसरी वस्तू की सता पर फिसलती है या ऐसा करने का प्रयास करती है तो उनके बीच लगने वाले बल को घर्शन बल कहते हैं आ संपर्क बल ऐसे बल जिन में दो वस्तोों के बीच संपर्क करने की अवशक्ता नहीं होती असंपर्क बल कहलाते है उधारेन के तुरप गुश्वा करशन बल चुम्बक किये बल, दो आवेशों के बीच इस्थेतिक बल, चुम्बक किये बल, चुम्बकों के समान दुरूब एक दूसरे को प्रतिकर्शित करते हैं, तता असमान दूसरे को आकर्शित करते हैं, एक चुम्बक दूसरे चुम्बक पर बिना संबर्क में आये ही बल लगा स इस्तिर वैदुत बल अर्थाथ एलेक्ट्रो स्टैटिक फोर्स कहलाता है वस्तुव के संपर्क में ना होने पर भी ये बल कारे करता है गुरुत्वा कर्शन बल वस्तुव पृत्वी की और गिरती है क्योंकि वह उन्हें अपनी और आकर्शित करती है इस बल को गुरुत्व बल या केवल गुरुत्व कहते हैं यह एक अकर्शन बल है गुरुत्व बल प्रतेक वस्तुव पर लगता है गुरुत्व बल के कारण ही नदियों का पानी नीचे की और बहता है प्रमान में सभी वस्तुवें छोटी या बड़ी जो भी हैं सभी अन्य वस्तुवें पर बल लगाती है तब यह अकर्शन बल गुलत्वा कर्शन बल कहलाता है नाविक ये बल प्रोटोन वा न्यूट्रोनों के बीच लगने वाला अकर्शन बल नाविक ये बल कहलाता है ये सबसे शक्तिशाली बल होता है नाविक के इस्थायत्व के लिए ये बल उत्तरदाई होता है नाब किये बल लगू परास बल है संतुलित बल, यदि किसी वस्तु पर एक साथ 2 या 2 से अधिक बल कारे कर रहे हूं तथा बल का परिमाणी प्रभावер स्वूनने हो तो वे बल संतुलित बल कहलाते हैं संतुलित बलों के प्रभाव में वस्तु की सिती में कोई परिवर्ता नहीं होता है पर उस्तु की आकरिती बदर जाती है उधारन के तोर पर यदि एक गुटके को दोनों और समान बल लगा कर परसपर विपरीत दिशा में ले जाया जाता है तब गुटके में कोई गती नहीं होती है अता गुटके पर लगा बल संतुलित बल कहलाता है यदि किसी वस्तु अत्वा निकाय पर लगे हुए बलों का परिनामी बल शून नहीं है तो वे बल असंतुलित बल कहलाते हैं आसंतुलित बल द्वारा किसी स्थिर वस्तु को गती प्रदान की जा सकती है तथा किसी गतिमान वस्तु को रोका जा सकता है। उधारण के तौर पर रस्सा कसी में यदि एक टीम दूसरी टीम से अधिक शक्ति शाली है तो वह रस्से तथा कमजोर टीम को अपनी और खीच लेती है। इस दशा में रस्से पर लगने वाला बल असंतुलित बल है। संगरक्षी तता असंगरक्षी बल वह बल है जिसके द्वारा किसी पिंड को एक बिंदू से दूसरे बिंदू तक ले जाने में किया गया कारे केवल पिंड की प्रारंबिक एवं अंतिम इस्थितियों पर निर्भर करता है। पिंड के पत पर नहीं। उधारन के तौर पर गृत्वा कर्शन बल वैधुत चुम्बकी बल आदी संगरक्षी बल है। इसमी पत्ती जड़ता शब्ध से हुई है जिसका अर्थ इस्थिरता या अपरिवर्तनियता है। प्रतेक वस्थू अपनी विराम अवसथा या गती के अवस्था में ही बने रहना चाहती है। और अपने इस्तिती में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है। इसे जड़त्व का नियम law of inertia कहते हैं। वस्तु के इस गुण को गैलिलियो ने जड़त्व का नाम दिया। अता जड़त्व किसी वस्तु का वह गुण हैं जिसके कारण वह अपनी विराम अवस्ता अत्व का जड़त्व कहलाता है। उधारन बस के इसाथ यात्री पीछे की और गिर पड़ते हैं। इसका कारण ये है कि बस अत्वा रेलगाडी के अचानख चलने पर यात्री के शरीर का निचला भाग जो बस यार एलगाडी के संपर्क में नहीं है अपने विरांग के जड़त्व के कारण विरांवस्ता में ही बना रहता है जिस रहान यात्री पीछे और इस रहे हैं सब्सक्राइब और धूल के करण विराम के जड़त्व के कारण अपने स्थान पर ही रहते हैं और कंबल से अलग हो जाते हैं पेड की शाखाओं को तेजी से हिलाने पर उसके फल नीचे गिर पड़ते हैं इसका कारण यह है कि पेडों की शकाओं को तेजी से हिलाने पर वे गती के अवस्था में आ जाती हैं, परन्तु उन पर लगे फल विराम के जड़ात्व के कारण अपने स्थान पर विराम अवस्था में बने रहते हैं, तता प्रिच्वी के गृत्वा कशन के कारण नीचे ग इसका कारण यह है कि चलती हुई बस या रेल गाड़ी में यात्री भी गाड़ी की चाल से गती करता है बस या रेल गाड़ी के चानक रुखने पर यात्री के शरीर का निचला भाग तो गाड़ी के संपर्क में है गाड़ी के साथ तेजी से रुख जाता है परन्तु शरीर का उपरी भाग गती के जड़त्व के कारण उसी चाल से गती करता रहता है जिसका नियात्री आगी की ओर छुप जाता है तेज दोड़ते घोड़े के अचानक रुप जाने पर घोड़सवार आगे की और गिरता है इसका कारण यह है कि जब घोड़ा तेजी से दोड़ता है तो घोड़ा घोड़सवार एक चाल से गती करते हैं गोडे के चानक रुप जाने पर घुरसवार गती के जड़त्व के कारण आगे की और गती करता रहता है जिससे घुरसवार आगे की और गिर जाता है बस की छत पर रखे समान को रसी से बान देते हैं इसका कारण यह है कि जब चलती बस अचानक रुपती है तो बस की छत पर समान गती के जड़त्व के कारण आगे की और गती करता रहता है इसलिए समान की सुरक्षा के रिए उसे रसी से बान देते हैं दिशा का जड़त्व वस्तु का वैगुन जिस कारण वह अपनी गती की दिशा में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है दिशा का जड़ात्व कहलाता है। उधारण तेज गती से चलती बस किसी वकराकार मोड पर मोड़ती है तो यात्री मोड़ के केंदर से बाहर की और जुख जाते हैं। कि जब तेज गती से चलती बस वक्राकार मोड पर मुड़ती है तो उसमें बैठे यात्री दिशा के जड़त्व के कारण पहली दिशा में ही गती करते रहते हैं जिस कारण मोड के केंद्र से बाहर की और जुब जाते हैं गाड़ी के टायर के संपर्क में आए कीचड के कणों अपनी दिशा के जड़त्व के कारण अपनी स्पर्ष रेखिये चाल की दिशा में गती करते हैं तता वहन को गंदा करते हैं जिससे बचने के लिए मड गाड लगाए जाते हैं यदि पत्था को डोरी से बांद कर छेटिच वृतिये पत्थ में घुमाएं तब डोरी पत्थर की चाल इस पर्ष रेखिये दिशा में होती है डोरी का तनाव उस वृतिये पत्थ पर गती प्रदान करता है डोरी के तूटने पर डोरी का तनाव शूनने हो जाता है ये देख सकते हैं ये चित्र द्वारा समझाया गया है अता अब पत्थर वृतिये पत्थ पर गती ना करके अपनी दिशा के जड़त्व के कारण स्पर्ष रेखिये दिशा में गती करता है। अर्थात अधिक द्रव्यमान की वस्तु अपनी विराम अवस्ता अत्वा गती की अवस्ता में होने वाले परिवर्तन का अधिक विरोध करता है। यह नियम जड़त्व का नियम या गैलीलियो का नियम भी कहलाता है। नियूटन की गती के पिथम नियम के वेवारी गुधारन देख सकते हैं किस तरह से दिया गया है। यह एक मेज पर रखी पुष्तक और तब तक उसी अवस्ता में रहेगी जब तक उसकी अवस्ता परिवर्तन के लिए कोई बाहर से बल ना लगाया जाए। जमीन पर गती करती हुई गेन गतीमान अवस्ता में रहती है जब तक कि उस पर कोई बाहर बल ना लगाया जाए रोकने के लिए। उंगली से ताश के पत्ते को जटका देने पर पत्ते के उपर रखा सिक्का नीचे की और गिलास में गिर जाता है। जब कोई वस्तु जमीन पर गती करती है तो वह घर्शन बल के कारण विराम वस्ता में आ जाती है अने था में वस्तु गती करती रहेगी। समवेग किसी वस्तु का समवेग उसके द्रव्यमान और वेग के गुननफल से परिभाशित किया जाता है। समवेग में परिमान और दिशा दोनों होते हैं इसकी दिशा वही होती है जो वेग की होती है इसका मात्रक किलोग्राम माइनस मीटर सेकेंड होता है इस राशी को न्यूटन ने प्रस्तुत किया था। समवेग पर अधारित कुछ महतोपुन गटनाए हैं मान लीजे एक कम भार का वहान तथा एक अधिक भार का वहान दोनों ही किसी छेती सड़क पर खड़े हैं हम सबी भली बाती जानते हैं कि समान समय अंत्राल में दोनों वहानों को समान चाल से गतिक कराने में कार की तुल समान दोनों पिंडों को रोकने में हलके पिंड की तुल्ला में भारी पिंड में परिशकत अधिक परिमाट के विरोधी बल की आवशकता होती है यदि दो पत्थर एक हलका तदो दूसरा भारी एक ही भवन के शिखर से गिराए जाते हैं तो धरती पर खड़े किसी व्यक्त गति विश्यक का दुतिय नियम इस नियम अनुसार किसी वस्तु के समवेग परिवर्तन की दर उस पर लगने वाले असंतुरित बल के समानुपातिक होता है यह परिवर्तन बल की दिशा में ही होता है अर्था यह देख सकते हैं F यह फॉर्मूला है इसका तो इस पर भी एक नजर डाल लेंगे नियूटन के गति के दुतिय नियम के अनुसार देखते हैं वेवारी खुधारन के उसके नियूटन गति के दुतिय नियम के कुछ वेवारी खुधारन है क्रिकेट में गेन को कैच लेते समय खिलाडी का अपने हाथ को पीछे की और पहैच लेता है, तो गेन दौरा हाथों पर धक्का या बल लगता है और उसका समवेग शून्य हो जाता है, उंगलियों के मद्य गेन आते ही व Caribbean आता ही व्ये एंध्य हांतों को पीच्छे ख़टाता है जिस कारण समवेग परिवर्तन का समय अंत्राल भढ़ जाता है, अन्तर कराटे के खेल में खिलाढ़ी द्वारा टाईलों के समूँ को एक ही बार तोड़ना कोई खिलाड़ी जब टाईलों के समूँ अथवा बर्व की सिल्ली पर तेजी से वार करता है तो हात का समस्त सम्वेग बहुत कम समयनतराल में शून्य हो जाता है, इसके परिणाम स्वरुप टाइलों के समू या बर्फ की सिली पर इतना बल लगता है कि वे तूट जाती है दोणीदार तुला वह युपती है जिसके द्वारा किसी वस्तू पर लगने वाले बल को मापा जाता है इसमें एक कुंडलित कमानी होती है जिसमें बल प्रभाव से वस्तु के समवेग में इत्यदिक परिवर्तन हो तो ऐसा बल आवेग ये बल कहलाता है आवेग ये बल तता समय अंत्राल की गुणन फल को बल का आवेग कहते हैं ये देख सकते हैं आवेग ये बल F और समय अंत्राल T है आवेग एक सदिश राशी है जिसकी दिशा बल की दिशा में होती है तता इसका ऐसा ही मात्रक न्यूटन से किन होता है दैनिक जीवन में आवेग के उधारन देखते हैं वाहनों का असमतल मार्ग पर चलने से जटका लगना जब कोई दुपहिया या चौपहिया वाहन एक असमतल मार्ग पर चलता है तो इस पर काफी जटके लगते हैं आगात अफशोषकों के प्रियोग से जटकों का अंतराल बढ़ जाने के कारण आवेगी बल घट जाता है फलता इन गाडियों में बैठे यात्रियों को कम से कम जटके महसूस होते हैं उचाई से कूदने पर चोट का लगना जब हम किसी उचाई से पक्के फर्ष पर कूदते हैं तो फर्ष द्वारा हमारे पैर को दिये गए आवेग के कारण हमारा समवेग यकायक शून्ने हो जाता है ये आवेग अधिक बल का होता है जिससे हमारे पैर में चोट लगने की संभवना बढ़ जाती है परन्तो यदि हम फर्ष पर मिट्टी अथवा गद्दा बिछा लें तो हमारे पैर उसमें एक धस जाएंगे तता समवेग के शून्ने होने में कुछ देर लगेगी अता अब हमारे पैर को उतना ही आवेग एक छोटे बल से मिलेगा जिसे की पैर में चोट नहीं आएगी मिट्टी के बरतन ये अन्य समान को तूटने से बचाने के लिए घास का प्रियोग करना चीनी मिट्टी के बरतनों को कागज या घास फूस के टुकडों में पैक करते हैं क्योंकि गिरने की स्थिती में घास फूस या कागज के कारण आवेग चीनी मिट्टी के बरतनों तक पहुँचने में अधिक समय लेता है जिससे बर्तनों पर लगने वाला बल कम हो जाता है अतह इनके तूटने की संभावना कम हो जाती है Newton का गती विश्यक तृतिय नियम इस नियम के अनुसार जब कोई वस्तू दूसरी वस्तू पर बल लगाती है तब दूसरी वस्तू भी पहली वस्तू पर उतना ही बल विपरित दिशा में लगाती है अल्थात प्रतेक्रिया की एक समान वा विपरित दिशा में प्रतिक्रिया होती है इसे क्रिया प्रतिक्रिया, law of action and reaction भी कहते हैं कि दोनों बल परिमान में सदैव समान लेकिन दिशा में परिवर्तित होते हैं इसका तातपर है कि ये बल सदैव यूगल रूप में होते हैं ये बल कभी एक वस्तू पर कार नहीं करते बलकि दो अलग अलग वस्तू पर कार करते हैं न्यूटन के गति के तृतिय नियम के विवारी को धारन देखते हैं बंदूक से गोली चलाने पर बंदूक का पीछे हटना जब किसी बंदूग से गोली चलती है तो उसमें भरा बारूत कैस में परिवर्थित हो जाता है इसी कारण गोली तीवर गती से बंदूग से बहा निकलती है ये गोली भी बंदुक पर विपरीत दिशा में समान प्रतिक्रिया बल लगाती है इसी करण बंदुक पीछे की और हटती है भूमी पर चलते समय पैरों को पीछे की और धकेलना जब हम ठोस भूमी पर चलते हैं तो हम पैरों के द्वारा भूमी को पीछे की और धकेलते हैं तता भूमी भी प्रतिक्रिया के रूप में हमारे पैरों पर आगी की और उतना ही बल लगाती है जिसके कारण हम आगी की और बढ़ते हैं तैरते समय पानी को पीछे की और धकेलना जब एक तेराक अपने हाथों द्वारा पानी को पीछे की और धकेलता है तब पानी भी तेराक को उतने बल से आगे की और धकेलता है जिससे तेराक पानी में आसानी से तेरने लगता है रेत पर चलना रेट पर चलना कठिन होता है क्योंकि जब पैरो द्वारा रेट पर बल लगाया जाता है तो रेट पीछे की और विस्थापित हो जाती है जिससे वे प्रतिक्रिया स्वरूप उतना ही बल परदान नहीं कर पाता है फर्ष से टकराने के बाद गेंद का वापस उछलना जब रबर की गेंद किसी फर्ष पर टकराती है तो उस पर एक बल लगता है इस बल के विप्रित दिशा में प्रतिक्रिया बल कारे करता है तथा गेंद वापस उपर की और गदी करने लगती है कुए से जल खीचना, जब कोई वैक्ती कुए से जल से भरी बाल्टी को उपर की और खीचता है तो वह रसी पर अपना ही बल लगाता है तो रसी भी वैक्ती को अपनी और उतने ही बल से खीचती है रसी के अचानक तूट जाने पर रसी द्वारा वैक्ती पर लगा बल समाप्त हो जाता है अता वैक्ती अपने द्वारा लगाएगा बल की कारण पीछे की और गिर जाता है रॉकेट का उड़ना, रॉकेट में ज्वलनशील इंदन दहन कक्ष में जलाया जाता है दहन कक्ष में एक छिद्र होता है जिससे गर्म गैसे तीवर गती से नीचे की और निकलती है रॉकेट द्वारा गैस ओपर क्रिया बल लगता है, ठीक उसी के बराबर परंतु विपरीत दिशा में गैसे रॉकेट पर उपर क्यों प्रतिक्रिया बल लगाती है, जिससे रॉकेट उपर क्यों गती करने लगता है रेखिए संवेग संगरक्षित का सिध्धान इस सिध्धान के अनुसार यदि वस्तूओं के निकाये पर बाहिय बल आरोपित ना हो तो संयुक्त निकाये का कुल संवेग सदैव संगरक्षित रहता है यदि M1 वा M2 द्रव्यमान के दो पिंड U1 वा U2 वेग से गतिमान है तता आपस में टकराने के पश्चा तो उनके वेग V1 वा V2 हो जाते हैं तो टकराने से पहले कुल संवेग equals to होगा टकराने के बाद कुल संवेग रेखिए संवेग संगरक्षन का नियम न्यूटन के गति के तृतिय नियम पर अधारित है क्योंकि तृतिय नियम के अनुसार पिंडो के समुदायों से बने किसी निकाय पर सभी प्रतिक्रियात्मक बलों का योग अर्थात नेटबल सदैव शून्य होता है यह नियम प्रकिर्ति का एक मूलभूत नियम है जिसका कोई अपवाद नहीं है संवेग संगरक्षन पर अधारित कुछ वहवारेक उधारन देखते हैं नाव से नदी के किनारे पर कूदना जब हम नाव से नदी के किनारे पर कूथते हैं तो नाव को अपने पैरो से पीछे की और दबाते हैं इससे नाव जटके से पीछे की और हड जाती है तता उसकी प्रतिक्रिया हमें आगे की और फेक देती है रॉकेट का प्रचेपन रौकेट का प्रच्छेपण रेखिये सम्वेग संगरक्षन के सिधान्त पर अधारित है रौकेट में एक दहन कोष्ट होता है या नली के दोरा एक दूसरे कोष्ट से संबंदन होता है जिसमें इंधन भरा रहता है, इंधन ठोस अत्वा द्रव किसी भी प्रकार का हो सकता है जब देहन कोस्ट में इंधन तता किसी ओक्सी कारक पदार्थ को मिला कर विस्पोर्ट कराया जाता है तो इससे उत्पन उश्मा के कारण दहन कोस्ट में दाब बहुत उचा हो जाता है तता कोस्ट से गर्म गैसे जेट के रूप में बहुत तीव रिवेग से निकलती है ये गैसे रॉकेट पर प्रतिक्रिया बल आरोपित करती है अता रॉकेट त्वरित गती से आगे क्यों बढ़ता है जेट हवाई जहाज के इंजन भी समवेग संग्रक्षन के सिधान पर ही कारे करते है घर्शन जब एक वस्तू किसी दूसरी वस्तू के प्रिष्ट पर गती करती है अत्वा गती करने का प्रयास करती है तो उनके संपर्ट तलोप पर संपर्ष रेखिये दिशा में एक बल कारे करता है जो वस्तू की सापेक्ष गती का विरोध करता है ये बल ही घर्शन बल या घर्शन कहलाता है घर्शन बल सतों के मध्य लगने वाला बल है ये सता के स्वरूप जैसे खुर्दरी चिकनी होने के कारण घर्टा या बढ़ता रहता है घर्शन के कारण प्रतम कारण है सता की अनिमित्ता वस्तू की सता चिकनी या खुर्दरी किसी भी प्रकार की हो सकती है लेकिन वस्तू की सता पूर्णता चिकनी कभी नहीं होती है इसमें कई स्थानों पर अनिमत्ताएं पाई जाती है जो कि उभार तथा अवनमन के रूप में होती है दो वस्तू के मद्धे गती में जब एक सता दूसरी सता के संपर्क में आती है तो अनिमत्ताओं के कारण ये दूसरे से अंतरगर्थित हो जाती है जब एक वस्तू दूसरी वस्तू की सता पर गती करती है तो इस अंतरगर्थन के कारण गती का विरोध होता है ये विरोधी बल ही घर्षन बल कहलाता है इसका दूत्य कारण देखते हैं दूत्य कारण है आन्विक सिध्धान जब दो वस्तुएं एक दूसरे के संपर्ग में रहकर गती करती है तो इनके अणुओं के बीच एक प्रकार का अकर्षन बल कारे करता है अता एक वस्तू को दूसरी वस्तू की सता पर गती कराने के लिए एक अवश्य बल लगाना पड़ता है अता आन्विक आकर्षन बल घर्षन बल का ही स्वरूप है समान्य रूप में ऐसा प्रतीत होता है कि घर्षन बल वस्तूओं के खुर्दरेपन के कारण उत्पन होता है परंतो इसके विपरित यह भी देखा जाता है कि यदि दो सत्वों को पॉलिश करके अत्यांत चिकना बना दिया जाए तो उनके बीच घर्षन बल एका एक बढ़ जाता है इसका कारण यह है कि ये दिसतों को अत्यान चिकना कर दिया जाए तो उनका वास्तविक संपर्क शेत्रफल बहुत बढ़ जाएगा अन्यमित उभार कम हो जाएगे और दोनों वस्तुओं के अधिकादिक अनु एक दूसरे के संपर्क में आ जाएगे और उनके बीच अधिकादिक अन्त्राणविक बल क्रियाशील हो जाएगा घर्षन के प्रकार की प्रकार के होते हैं इस्थैतिक घर्षन सीमांद घर्षन और गतिज घर्षन जब दो वस्तुओं एक दूसरे के संपर्क में विरामवस्था में होती है तो उनके बीच अपिक्षित गति होने से पूर वजो घर्षन कारे करता है वे इस्थैतिक घर्षन static friction कहलाती है सीमांद घर्षन, इस्थेतिक घर्षन बल का वे अधितम मान है, जब वस्तु ठीक गती प्रारम करने वाली होती है, सीमांद घर्षन कहलाता है सीमांद घर्षन बल संपर्क तलों की प्रकृति पर निर्व करता है, परंतु तल के छेतरफल पर नहीं सिमान्द घर्षन बल अविलम प्रतिक्रिय आर के अनुक्रमानोपाती होता है गतिज घर्षन काइनेटिक और डायनामिक फिर्क्षन जब एक वस्तु किसी दूसरी वस्तु के तल पर गती करती है तो उनके संपर्ख तलों के बीच कारेरत घर्षन बल गतिज घर्षन बल कहलाता है गतिज घर्षन बल भी अविलम प्रतिक्रिय आर के अनुक्रमानोपाती होता है तथा ये गतिज घर्षन संपर्ख तलों के छेत्रफल पर निर्भर नहीं करता है गतिज घर्षन दो प्रकार का होता है एक होता है सरपी घर्षन, स्लाइडिंग फ्रिक्षन और दूसरा होता है लोटनिंग, रोलिंग फ्रिक्षन जब कोई वस्तु किसी दूसरी वस्तु के तल पर सरकती है लोटनिक घर्षन जब कोई वस्तु किसी तल पर बिना फिसले लुड़कती है तो दोनों वस्तुओं के संपर्क तलों के बीच कारे रत घर्षन बल लोटनिक या बेलनी घर्षन कहलाता है घर्षन के लाब वा हानिया सामानने जीवन से लेकर विशिष्ट छेत्रों में अनिक कारें के लिए घर्षन बल आवश्यक है पर उन्तु इसके विपरित घर्षन के कारें उर्जा में सदैवहानी होती है घर्षन के मुख्य लाब देखते हैं पहले तो धरातल पर चलने है घर्षन बल की अवश्यकता होती है यदि घर्षन बल अनुपस्तित हो तो वैक्ति धरातल पर फिसल जाएगा उधारन यदि सडक पर चलते हुए वैक्ति के पैर के नीचे केले का छिलका आ जाता है तो व्यक्ति सड़क पर फिसल जाता है क्योंकि केले के चिल के दौरा पैर वा सड़क के मद्दे घर्षन बहुत कम हो जाता है वाहनों की तीवर गती हेतू भी घर्षन बल आवशक होता है यदि घर्षन बल उपस्तित ना हो तो वाहन का गती करना संभव नहीं होगा गर्शन की अनुपस्थिती में वाहनों में ब्रेक कार्य नहीं करते हैं क्योंकि वाहन की गती को कम करना संभव नहीं होता है गर्शन के कारण ही मशीनों में घिरनी या पट्टे की साहता से एक स्थान पर लगाए गये बल दूसरे स्थान पर स्थानांत्रित हो जाते हैं ब्लैक बोड पर चौक से तथा पेपर या पैन या पैंसिल से लिखना भी घर्षन के कारण ही संभव होता है घर्षन के कारण दीवार में कील गड़ जाती है घर्षन की बिना कोई भवन निर्मित नहीं हो सकता अब घर्षन से होने वाली हानिया देखते हैं घर्शन द्वारा दो वस्तुओं के मद्दे सापेक्ष गती का विरोध होता है जिसके कारण अत्रिक्त उर्जा व्य होती है जैसे हाथ रगणने पर गर्मी का अनुभव होना घर्शन के कारण मशीनों की दक्षता कम होती है क्योंकि घर्शन के विरोध कारे करने में उर्जा करने वाली मशीनों के पूर्जे घर्षन के कारण घिज जाते हैं जिससे ठीक प्रकार से कारे नहीं कर पाते तथा अधिक ध्वनियुत्पन करते हैं घर्षन को कम करने की विधियां देखते हैं पॉलिष द्वारा जब हम जानते हैं कि खुरदरी सता पर घर्षन बल का मान चिकनी सता से अधिक होता है अता सता पर पॉलिष करके अर्था चिकना बनाने पर घर्षन बल का मान कम हो जाता है इसनेहक द्वारा बाय लुब्रिकेंट्स जब तेल अथवा ग्रीस को दो सत्यों के बीच में डाल देते हैं तो दोनों सत्यों के बीच तेल अथवा ग्रीस की एक पतली परत बन जाती है जिससे दोनों सत्यों के मद्दे घर्षन बल कम हो जाता है अर्था तेल वा ग्रीस इसनेहक का कारे करते हैं उचित निर्मान सामगरी का उपयोग करके घर्षन बल दो सत्वों के मद्दे कारे करता है अता घर्षन बल सत्वों के पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है अर्थात घर्षन बल को कम करने के लिए हमें कम घर्षन गुणांग वाले बोल बेरिंग का प्रियोक करके मशीनों के गतिशील पूर्जों के मद्दे स्टील की छोटी-छोटी गोल गोलियां लगाई जाती हैं जिनको बॉल बेरिंग कहते हैं चुकि हम जानते हैं कि लोटनिक घर्षन का माँद सर्पी घर्षन से बहुत कम होता है अतां, बॉल बेयरिंग की विवस्था से सर्पी घर्षन, लोटनिक घर्षन, रोवलिंग फ्रिक्षन में परिवर्तित किया जाता है धारा रेखिये गति द्वारा तरल पदार धारा रेखिये रूप से गती करता है जब किसी वस्तु के आक interpreting धारा रेखिये होती है तो वस्तु पर तरल पदार का घर्शन घड जाता है अता तीवर गती से चलने वाले वाहन जैसे वायूयान, जैटियान, जलियान तेज चलने वाली ट्रेनों आधी को धारा रेखिये प्रकृति प्रदान करने के लिए उनके सामने वाला भाग मचली के समा नुकीला बनाया जाता है ये प्रकृतिया स्ट्रीम लाइनिंग कहलाती है ये एक सरल रेखिये प्रवा की धारा रेखिये प्रवा होता है घर्शन को बढ़ाने के उपाए घर्शन एक आवशक घटक है अता घर्शन का मान एक नियूंतम सीमा से कम हो जाने पर गती संभव नहीं हो पाती है तो इसे बढ़ाने के उपाए देखते हैं वाहनों को सुगमता से चलाने के लिए उनके पहियों में और नियमित प्रच्छे पिया खाचे बनाये जाते हैं चिकनी सड़क पर तथा बर्व से ढखे रास्तों पर फिसलन को कम करने के लिए उन पर रेत का छिड़काव किया जाता है जिससे सरलता से गती हो जाती है जूतों के तले खुर्दरे एवं कड़े रबड तथा चमड़े के बनाये जाते हैं स्वाचालित वहनुत उत्था साइकिलो ब्रेक प्रणालियों में ब्रेक पैडों का उप्रियों करके हम घर्षन में व्रिधी कर सकते हैं व्यायामी अपने हाथों में रूक्ष पदात लगाते हैं ताकि घर्षन में व्रिधी करके अच्छी पकड़ बना सके तरल घरशन गैसो तथा द्रवों को तरल घरशन कहा जाता है तरल अपने से होकर गुजरने वाली वस्तुवों पर घरशन बल लगाते हैं किसी तरल पर लगने वाला घरशन बल उस तरल के सापेक्ष गती पर निर्भर करता है गर्शन बल वस्तू की आकृती तता तरल की प्रकृती पर भी निर्वर करता है वाहनों को उचित आकृती प्रदान करके उन पर लगने वाले तरल गर्शन को कम किया जा सकता है तरल गर्शन को कर्शन भी कहा जाता है अभी केंद्र बल जब कोई पेंड या वस्तू वृतिये पत पर एक समान चाल से गती करती है तो इसके वेग में परिवर्तन होने के कारण गतीमान पेंड पर अभी केंद्र तौरण कारे करता है जिसके दिशा सदैव वृत केंद्र की और होती है न्यूटन के नियम अनुसार तौरण सदैव किसी बल से उत्पन होता है तथा इस बल की दिशा वही होगी जो तौरण की दिशा है अता वृतिये गती करते हुए पिंड पर एक बल कारे करता है जिसके दिशा सदैव वृत के केंद्र की और रहती है इस बल को अभिकेंद्र बल कहते है अभिकेंद्र बल मापने का हमारा ये फॉर्मूला है एक नजर इस पर भी डाल लीजेगा अभिकेंद्र बल कोई मूल बल नहीं है प्रकित्ती में पाए जाने वाले विभिन बलो अर्थात घर्शन बल, गुर्तवा कर्शन बल और विद्धुत बल आदी में कोई भी बल अभिकेंद्र बल का कारे कर सकता है अभिकेंद्र बल के उधारन वृताकार मोड पर कार का मोड़ना जब कोई कार सड़क के वृताकार मोड से गुजरती है तो उसे वृत्तकार पत पर मोडने के लिए भी केंदर बल की आवशकता होती है कार को ये आवशक बल उसके टायरों वह सड़क के बीच विद्यमान घर्षन बल से मिलता है यदि टायर घिसे हो अत्वा सड़क गीली या बरफीली या चिकनी हो तो घर्षन बल कम हो जाता है और यदि इस इस्तिती में घर्षन बल कम हो कि कार को आवशक अभी केंदर बल प्राप्त नहीं हो तो कार मोडने के बजाए फिसलने या पलटने लगती है जुकी हुई सड़क पर कार की गती अथवा सड़क का बंकन समतर सड़क के वृतिय मोड पर गती के लिए कार को आवशक अभी केंदर बल सड़क वा कार के टायरों के बीच लगने वाले घर्षन बल से प्राप्त होता है घर्शन बल का मान कार के टायर घिस जाने पर गीली सड़क पर कंक्रीट वाली सड़क पर बहुत कम हो जाता है अता वृतिय मोड पर अवश्यक अभी केंद्र बल केवल घर्शन बल पर अधारित नहीं होता है गर्शन बल पर अभी केंदर बल की निर्भरता को कम करने के लिए सड़क के किनारों को उठा कर बनाया जाता है अता मोडो पर अंदर की और धलान बना देते हैं जिससे सड़क 36 से किसी कोण पर जुख जाती है इसे सड़क का जुखना या बंकन कहते हैं इसी प्रकार रेल की पट्रियां बिछाते समय मोडों पर अंदर वाली पट्री को बाहर वाली पट्री के तुला में कुछ नीचा बिछाते हैं ऐसा करने से मोटर अथवा रेल गाड़ी मोड पर बुजरते समय स्वयम ही अंदर की और छुग जाती है जिससे आवर्शक अभिकेंदर बल उत्पन हो जाता है यह बल प्रित्वी की अभिलम प्रतिक के लिया से उत्पन होता है प्राकिर्तिक घटनाओं में वृतिय गती पृत्वी सूर्य के चारो और घूमती है यह हम जानते हैं कि वृत्वी गती के लिए अभिकेंदर बल की अवशकता होती है अता पृत्वी पर भी एक अभिकेंदर बल लगता है जिसकी रिशा सूर्य की और होती है पृत्वी को यह बल सूर्य द्वारा पृत्वी पर आरोप वृतिय पत्थ पर घूमते हैं इस इस्तिती में आवशक अभी केंद्र बल परमाणू के नाभीक तथा इलेक्ट्रॉन के मध्य लगने वाले इस्थिर वैदूत आकर्शन बल से प्राप्त होता है अता प्रमाणू में इस अभी केंद्र बल के कारण इलेक्ट्रॉन नाभीक क चारोवर परिक्रमा करता है अब केंद्र बल जब कोई वस्तु वृत्य गति करती है तो वस्तु पर वृत्य पत केंद्र से बाहर की और एक बल लगता है इस बल को अब केंद्र बल कहते हैं अब केंद्र बल के अनुपरियोग दूद से क्रीम निकालना इस यंत्र का उपयोग द्रव में उपस्तित विभीन ड्रव विमानों के कड़ों को प्रिठक करने के लिए किया जाता है इसमें द्रव को भर कर तीव रगती से घुमाया जाता है इस प्रकिरिया में द्रव के भारी खन, हलके खंड के पिक्षा अधिक दोरी पर अर्थात परिधी के ओर चले जाते है इस प्रकार विभिन द्रव विमान के खन पृत्यक हो जाते हैं दूँट से क्रीम निकालने की मशीन इसी सिधान पर आधारित है वाशिंग मशीन में ड्रायर द्वारा कपड़ों का सूखना वाशिंग मशीन के ड्रायर में एक लंबा तथा उर्धवाधर बेलना कार बरतन होता है तथा इसकी दीवार में छिद्र बने होते हैं गीले कपड़े को इस बरतन में डाल दिया जाता है इस बर्तन का संबन एक विद्धुत मोटर से कर दिया जाता है जो इसे एक उर्धवादर अक्ष के पारिता तेजी से घूमता है जैसे चलती हो साइकिल की चाल ब्रेक लगा कर बदली जा सकती है संतुलित बलों से वस्तु की विराम या गती की स्थिती में कोई परिवर्तन नहीं होता है परन्तु वस्तु की आकर्ति बदल जाती है न्यूटन की गती के प्रथम नियम के अनुसार किसी वस्तु पर लगा और संतुलित बाहिये बल समवेग में परिवर्तन कर सकता है न्यूटन के गति का दूतिय नियम बल एवं सम्वेग में परिवर्तनों तथा त्वरण बल के मद्धे संबंधों को बताता है बल का ऐसा ही मात्रक न्यूटन है और इसका प्रतिक N है गति के तृतिय नियम द्वारा हम यह इस परस नहीं कर सकते कि कौन सा क्रिया बल है और कौन सा प्रतिक्रिया यह दोनों परस पर विनिमे होते हैं प्रतिक्रिया बल तब तक कारे करता है जब तक की क्रिया बल कारे करते रहे अता दोनों बल समकालिक होते हैं क्रिया वा प्रतिक्रिया बल के लिए ये आवश्यक नहीं है कि दोनों वस्तुएं परस पर संपर्क में हो जैसे चुम्बकों के बीच संपर्क ना होने पर आकर्शन वा प्रतिकर्शन बल का होना सरपी घर्षन से थोड़ा कम होता है लोटनिक घर्षन सरपी घर्षन से कम होता है हमारा चौत्था अध्याय है कारे उर्जा और शक्ति जिसके अंतरगत है कारे उर्जा उर्जा संचरन का नियम उर्जा के श्रोद कारे करने की दर अर्था शक्ति कार्य उर्जा और शक्ति कंटेंट देख सकते हैं कहां कहां से किस चप्टर से और कौन सी क्लास से लिया गया है आईए स्टार्ट करते हैं मनुष्य अपने द्यानिक जीवन में अनई क्रियाय करता है जैसे साइकल चलाना, पुस्तक पढ़ना, मैदान में खेलना, बातचीत करना, किसी वस्तु को एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर रखना आदी साधार्ण बाशा में इन सभी क्रियाओं को कार्य कहा जाता है बहुतिक विज्ञान की अनुसार कार्य तब ही किया हुँ माना जाता है, जब वस्तु पर बल लगाने से वस्तु में विस्थापन होता है तब सभी कार्य को करने के लिए उर्जा की अवशक्ता होती है कारे, कारे वे भौतिक रिया है, जिसमें बल लगाकर किसी वस्तु को बल की दिशा में विस्थापित किया जाता है अर्थात वस्तु की इस्तिती में परिवर्तन किया जाता है कारे की विज्ञानिक संकल्पना विज्ञान की अनुसार कार्रे होने के दिम लिखित दशाएं हैं जो की उनको पूरा करती हैं आईए देखते हैं पहला है वस्तू पर कोई बल लगना चाहीं और दूसरा वस्तू विस्थापित होनी चाहीं यदि उपरोक में से कोई भी इस्तिती पूर्ण नहीं होती है तो कार्रे नहीं किया गया माना जाता है एक नियत बल द्वारा किया गया कार्रे किसी वस्तू पर लगने वाले बल द्वारा किया गया कार्रे डबलू बल के परिमान तथा बल की दिशा में चली गई दूरी के ग आध्यम से भी देख सकते हैं जैसी वस्तु पर एफ बल लगाने से भे बल की दिशा के साथ si 003 और ऐस दूरी तक विस्तापित होती है तो किया गया ये इस तरीके से हैं देखिए कारे में केवल परिमान होता है, कोई दिशा नहीं होती है, इसमें हम दिशा नहीं देखते हैं, केवल परिमान देखते हैं कारे के मात्रक, ऐसा ही पद्धिती में कारे का मात्रक जूल होता है, एक जूल बराबर एक न्यूटन गुना में एक मीटर अर्थात यदि एक न्यूटन का बल किसी वस्तू को एक मीटर विस्थापित कर देता है तो किया गया कारे एक जूल होता है CGS पद्धिती में कारे का मात्रक आर्ग होता है एक जूल बराबर 10 की पावर 7 अर्ग कारे के प्रकार किसी वस्तू पर कारे रत बल तता उसके द्वारा वस्तू के विस्थापन की दिशा के माद्धे निर्मित कोण के आधार पर कारे को निमले के तीन प्रकार से बाटा जाता है धनात्मक कारे रिनात्मक कारे तता शूनने कारे धनात्मक कारे यदि बल और विस्थापन के मद्धे बने रहे कोंड का मान शून से अधिक तथा 90 डिग्री से कम हो तो किया गया कार धनात्मक होगा धनात्मक कारे यदि बल और विस्थापन के मद्धे बने रहे कोंड का मान 90 डिग्री से अधिक तथा 270 डिग्री से कम हो तो किया गया कार धनात्मक होता है शून्ने कारे जब बल तता विस्तापन लंबवत दिशा में होते हैं तो बल द्वारा किया गया कारे शून्ने होगा उधारन के तौर पर यदि कोई कूली सिर पर बोज उठाकर प्लेटफार्म पर चल रहा है तो वह कोई कारे नहीं करता क्योंकि उसका कारे गुरुत उबल के लंबवत होता है विर्ता कारपथ पर घूमते पिंड पर बल की दिशा सदैया पिंड की गती के लंबवत होती है 500 kg द्रव्यमान के भार को कुछ समय तक अपने कंदे पर अतार उठाए खड़ा है तो वैं कोई कार्य नहीं कर रहा है यदि बल शून्य है तो किया गया कार्य शून्य होगा उधारण किसी चिकनी 36 मेज बर गती योँ पिंड पर कोई 36 बल कार्य नहीं करता है क्योंकि चिकने तल पर घर्षन नगन्य होता है अर्थात इस स्थिती में किये गए कार्य को शून्य माना जाएगा उर्जा किसी वस्तु द्वारा कार्य करने की शमता को उर्जा कहते हैं किसी वस्तु में नहीत उर्जा का मापन कार्य से किया जाता है उर्जा का मात्रक जूल होता है उर्जा का सबसे बड़ा मात्रक किलो जूल होता है उर्जा के विबिन स्वरूप होते हैं आईए देखते हैं प्रकृति में उर्जा अनेक रूप में पाई जाती है जिन में से उर्जा के कुछ समानने रूप है वह है यांत्रिक उर्जा वह करते हैं जिसके कारण कोई वस्तू यांतरिक और नर्जी को अधर गदिशील कार की ऊर्जा च्छ पर रख़ी पानी की टंकी में पानीकी िुर्जा यांत्रिक और नि upwards में ता इसलिग्स तक प्रत्रasında करते होते हैं जो एक दूसरे के सपद्ध कंपन शील होते हैं वस्तु में अन्त्रिक जोवाच फुल्जा की योग होती है निपनी या अalnya निवह जिसे इंद आंक कारण हरा उस्तु के गर्म होने का भास होता है यह किसी वस्तु की तप्त वस्था की कारण प्राप्त उर्जा उश्मय उर्जा कहलाती है किसी वस्तु में उश्मय उर्जा अणुओं के अविवस्थित विचरन के कारण उत्पन होती है भाप में उश्मय उर्जा होती है भाप इंजन में उश्मय उपयोगी यांत्रिक कारे करने में प्रियोक्त होती है उश्मिय उर्जा के इस्थान अंत्रन की मूल धारना इस लक्षन से प्राप्ट की जा सकती है कि एक किलोग्राम जल 10 डिगरी सेलसियस ठंडा होने पर 42 जूल उर्जा मुक्त करता है रसाइनिक उर्जा किसी रसाइनिक योगिक की उर्जा तथा उस रसाइनिक योगिक की रचना करने वाले तत्वों की उर्जा में अंतर को रसाइनिक उर्जा कहते हैं अर्थात रसाइनिक उर्जा रसाइनिक योगिक के परमाणों में उपस्तित बंधों के कारण होती है रसाइनिक अभिक्रिया में रसाइनिक उर्जा स्थापित होती है रसाइनिक अभिक्रियाओं में उर्जा या तो अवसोशित होती है या उत्सर्जित होती है यदि रसाइनिक चेपी एक्जोथर्मिक और कहलाती है वいき जुञारन्म विद तलकी ओर्जम कोई तनी। unoor जोह instructed करते हैंि अर्थात में शेतर में विदुत दूसरे बिंदू तक ले जाने में कारे करना पड़ता है जो उर्जा के रूप में संचित होता है उधारण विद्धुत मोटर विद्धुत बल्ब आदी नाविकिय उर्जा किसी भी उर्जा के नाविक का निर्माण नियूट्रॉन तथा प्रोटॉन द्वारा होता है नियूट्रॉ अश्थाई नाविक जैसे यूरेनियम एक नियूट्रॉन की बंबारी द्वारा हलके नाविकों मिभख्त हो जाता है। इस प्रकार में अंतिम तता प्रायरंबिक उतपादों के द्रव्यमान में अंतर होता है। और ये द्रव्यमान छती उर्जा में उपांत्रित हो जाता है। इसी प्रकार हाइड्रोजन के चार हलके नाभिकों के सलियान द्वारा एक हीलियम बनता है जिसका द्रव्यमान हाइड्रोजन के चारों नाभिकों की कुल द्रव्यमानों से कम होता है। प्रकाश उर्जा, जिस उर्जा के कारण हमें वस्तु इस पस्ट रूप से दिखाई देती है, प्रकाश उर्जा कहलाती है। उत्पन करने में भी करते हैं जल उर्जा बैते जल से प्राप्त उर्जा को जल उर्जा कहते हैं इसकी सायता से विद्धु धरा जनेत्र द्वारा विद्धुत का उत्पन करते हैं भारत में लगबग 25% विद्धु जल शोतों से प्राप्त होती है विद्धुत भारत में लगबग 25% विद्धुत जल श्रोतों से प्राप्त होती है जैव भार उर्जा गोबर गैस अत्वा कच्रे आदी से प्राप्त उर्जा जैव भार उर्जा होती है इसे मिथेन गैस उत्पन होती है जो इंधन के रुप में प्रियोक्त होती है सौर उर्जा, सूर्य द्वारा प्रतिन प्राप्त होने वाली उर्जा को सौर उर्जा कहते हैं प्रतिवी पर पाए जाने वाली सभी उर्जा, श्रोतों का प्रतियक्ष या अप्रतिश रूप से मूला था सूर्य ही है सूर्य ही उर्जा का सबसे बड़ा श्रोत है द्रव्यमान उर्जा तुल्लेता इलबर्ट आइंस्टीन ने प्रदर्शित किया कि द्रव्यमान और उर्जा एक दूसरे के तुल्ले होते हैं तथा निम्लिकित समीकरण द्वारा संबनित होते हैं E इक्वल्स टू MC स्क्वेर जहां C निर्वात में प्रकाश की चाल है जो लगबग 3 गुना 10 की पावर 8 मीटर के बराबर है उप्रोप्त समीकरण को द्रव्यमान उर्जा का समतुले संबन्द कहते हैं यदि वस्तू का द्रव्यमान एक किलोग्राम हो तो उर्जा E इक्वल्स टू 1 मुल्टिप्लाइ C स्क्वेर अर्थात एक गुना में 3 मुल्टिप्लाइ 10 की पावर 8 का स्क्वेर नो गुना में 10 की पावर 16 जूल होता है अथा उर्जा वा द्रवेमान एक दूसरे में परिवर्थनी हैं यांत्रिक उर्जा के प्रकार यांत्रिक उर्जा दो प्रकार की होती है जो की निम्ण है गतिज उर्जा किसी गतिशील वस्तु में उसकी गतिज उर्जा को गतिज उर्जा काइनेटिक एनर्जी कहते हैं गतिज उर्जा का मान सदेव घहनात्मक होता है किसी निश्चित वेग से गतिशील वस्तु की गतिज उर्जा उस वस्तु पर इस वेग को प्राप्त करने के लिए किये गए कारे के बराबर है यह एक अधिसराशी है यदि किसी वस्तु का द्रव्यमान M है जो की वेग V से गतिशील है तब वस्तु की गतिज उर्जा होगी k equals to 1 upon 2 mv का square SI पद्धिती में गतिज उर्जा का मात्रक जूल तथा CGS पद्धिती में आर्ग होता है गतिज उर्जा के उधारण मंदूग से चलाई गई गोली में गतिज उर्जा होती है जिस कारण में लक्ष को कुछ दूरी तक भेज सकती है पहते पानी में गतिज उर्जा होती है जिसका उपयोग तरवाइन को उहमाने में लकडी के बड़े-बड़े लठो को बाहा कर ले जाने में किया जाता है गतिशील वायू में गतिज उर्जा होती है कई रूपों में नहींत होती है जैसे गुरुत्वीय प्रत्यास्त रसाय कि वेधुत्थ आदि स्थितिज उर्जा के उधार बांध में उचाई पर संचित जल में गुरुत्व pengेर्खề होती है जिसके माद्यम से टर्बाइन गोंगती है जब हथोड़े को उपर उठाया जाता है तो इसमें गुरुत्वे स्थितिज उर्जा संगरक्षित हो जाती है जिसके माद्यम से कील लकडी में गड़ जाती है जब धनुष की डोरी को खीचा जाता है तो डोरी में प्रत्यस्त इस्थितिज उर्जा संचित हो जाती है जिसके माद्यम से तीर को गती प्राप्थ होती है इस्थितिज उर्जा के प्रकार इस्थितिज उर्जा के निम्न प्रकार है आईए देखते हैं गुरुत्वे स्थितिज उर्जा जब किसी वस्तु को प्रित्वी के धरातल से उपर उठाया जाता है तो गुरुत्वे बलके विरुद कारे करना पड़ता है यह कार्य वस्तू में गुरुत्वे स्थितिज उर्जा के रूप में संचित हो जाती है अता किसी वस्तू को पृत्वी के धरातल से उपर उठाने ही तो कार्य करने की शमता को गुरुत्वे स्थितिज उर्जा कहते हैं गुरुत्वे इस्तितिज उर्जा U equal to MGH जहां M वस्तु का द्रव्यमान G गुरुत्वे त्वरण तता H उचाई है किसी वस्तु को उपर उठाने के लिए आवश्यक नियुम्तम बल वस्तु के भार के बराबर होता है प्रत्यस्त इस्तितिज उर्जा, elastic potential energy वस्तु में उची प्तिज गुण के कारण उपर्जित उर्जा को प्रत्यस्त इस्तितिज उर्जा कहते हैं की प्रितियस्ति उर्जा होती है U इकल टू 1 अपन टू K X स्कोयर जिसमें K जो है वो spring का बल नियतांक है और X जो है spring में spring की लंभाई में परिवर्तन है उर्जा संंग्रक्षन नियम उर्जा संग्रक्षन इस नियम की अनुसार उर्जा ना तो उत्पन की की जा सकती है और नहीं नस्ट की जा सकती है किन्तु एक रूप से दूसरे रूप में इसका रूपांत्रण हो सकता है अता विश्व की कुल उर्जा का परिमान स्थिर रहता है उर्जा संग्रक्षन का नियम प्रतेक स्थिति तथा सभी प्रकार के रूपांत्रणों में मानने हैं उर्जा का रूपांत्रन उर्जा के विभिन रूपों को एक दूसरे में परीवर्थित क्या जा सकता है तथा URJ Böyle की एक ूरविठी परड़ित होने की प्राकी कहते हैं इसके उधारन निम्णहें पौधोध्वारा भोजन से लिए प्रतित्ट करें परवर्थित्व जाती हैं विद्धुत उर्जा का रुपांतरन उश्मियय ऊर्जा में कीड़ी फूले प्रनें गरोंगे एकरन के उप्योग में, घरों में लगे बिजली के पंखे, फ्रिज, कूलर, AC आदी में विद्धूत उर्जा का रुपांतरन गतिज उर्जा वा उश्मिय उर्जा की रूप में होता है। यांतरिक उर्जा के संगरक्षन का नियम, किसी भी निकाए की यांतरिक उर्जा अर्थात उसकी गतिज वा इस्थितिज उर्जा का योग सदैव नियत रहता है। गतिज उर्जा में उतनी ही व्रिधी हो जाती है। ये सारे इंद के विशेष्टाएं हैं। उर्जा के श्रोत के विशेष्टाएं हैं। उधारन कोईला प्रेट्रोलियम प्राकृतिक गैस आदी उर्जा के प्रमुक परंपरागत शोत देखते हैं। जीवाश्म इंदन कोईला ये कार्बन तथा कार्बन के अन्य तत्वों हाइड्रोजन नाइड्रोजन ऑक्सिजन सल्फरादी के साथ बनाए योगिकों का मिश्रण है। ये उर्जा का व्रिहद श्रोत हैं। इसका उप्योग घरों तथा उद्योगों में इंदन के रूप में होता है। पेट्रोलियम ये काले रंग का एक विशेश गंधवाला अपरिश्कृत तेल है जो हाइड्रोकार्बन का सम्मिश्रन होता है। इसमें पानी लवन तथा पृत्वी के कण के अत्रिक्त ऑक्सिजन नाइड्रोजन तथा गंधक योगिक भी मिश्रित होते हैं। इसका उप् पेट्रोलियम उत्पादों की तुलना में ये हानिकारक गैसों और अन्य प्रदूश्कों के कम उत्सरजन के साथ जलती है। ये पेट्रोकेमिकल उद्योगों को संचालित करने के लिए उर्जा प्रदान करती है। इसके अत्रिक्त ये खाना पकाने और आटो मोबाइल के इंदन के रूप में प्रियोग की जा रही है। उर्जव और उर्वरग उद्योग प्राकृतिक गैस के प्रमुख प्रियोगता है। गाडियों में इसका प्रियोग संपीडित प्राकृतिक गैस के रूप में हो रहा है जो बहुत लोग प्रिये हैं। ताप ये विदुद संयंत्रों में प्रती दिन विशाल मात्रा में जीवाश्म इंदन का दहन करके जल उबाल कर भाब बनाए जाती है जो तरवाइनों को घुमाकर विदुद उत्पन करती है समान दूरियों तक कोईले तथा पेट्रोलियम के परिवहन की तुला में विदुद संचरन अधिक दक्ष होता है यही कारण है कि बहुत से तापिय विदुद संयंत्रों कोईले तथा तेल के शेत्रों के निगट स्थापित किये गए हैं इन संयंत्रों को तापिय विदुद संयंत्र कहने का कारण यह है कि इन संयंत्रों में इंधन के दहन द्वारा उश्मे उर्ज स्वाइब के जोपने का अदियों करने के लिए नदियों को रोख कर बड़े जलाशों में जल अकत्र करने के लिए उचे उचे बांद बनाए जाते हैं इन जलाशों में जल संचित होता रहता है जिसके फलसोरुप इन में भरे जल का तल उचा हो जाता है बांद के उपरी भाग से पाइपो द्वारा जल बांद के अधार के पास स्थापिट टर्बाइन के ब्लेडों पर मुक्त रूप से गि यंत्र विज्ञान में विभिन श्रोतों की सहायता से सुधार किया जा सकता है जैव मात्रा यह परंपरागत उर्जा का श्रोत है जैसे लकड़ी फसलों के अवशेश गन्ने के छिलके गाय के गोबर के उपले आधी को घरों तता उद्योगों में इंधन के रूप में उप पादन में भी किया जाता है लकड़ी का कोईला यह लकड़ी को नियंत्रित हवा की उपस्तिती में जलाकर प्राप्त किया जाता है इसकी तापिये या उश्मिये शमता लकड़ी से अधिक होती है तता पेशकृत कम धुआ उत्पन करता है बायो गैस गोबर फसलों के कटने वाला आरंबिक पदार्थ मुखेता गोबर होता है इसलिए इसे गोबर गैस भी कहते हैं बायो गैस सरयंत्र बायो गैस बनाने में जिस सहेंद्र का उपयोग करते हैं वैं प्राप्त अवशेश का उप्योंग खाद के रूप में किया जाता है क्योंकि इसमें होते हैं मिश्रन टैंग पशुव का गोबर तथा पानी मिला कर मिश्रन टैंग में सलेरी तयार किया जाता है गैस टैंग जैव गैस को संपाचित्र के रूप में बनी गैस टैंकी में संचित किया जाता है तथा गैस का उपयोग के लिए पाइपो द्वारा बाहर निकाल लिय जाता है आंत्री कक्ष यह मिशन कक्ष को संपाचित्र कक्ष से जोड़ता है इसमें एक स्लोप बना होता है जिससे स्लेरी आसानी से संपाचित्र कक्ष में पहुंच जाती है संपाचित्र कक्ष यह चारों और से एक बंद कक्ष होता है जिसमें ऑक्सीजन नहीं होती है अव वाय विये सुक्ष में जीव जीने जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की अवशक्ता नहीं होती है गोबर किस लेडी के जटिल योगी को का उपगटन कर बायो गैस का निर्मान पादन में तथा नद्योवे समुंधर में नावों को चलाने में प्रित्वी कि सत्रथ के अंदर से पानी बहार निकालने में अनाजव पीशने की चक्कियो यह गटिषील वायो क्यों पानी करने वाली एक मशीन है इसकी सन्नाचना में और पंक्ख्र के आकारता इना गा अधिक संख्या में एक और शेट्र में लगा दी जाती हैं यह चेत्र पवन उर्जा की गैर परण जोटेंई की 109 के साथ ही मारी उर्जाकी मांों इस दिन विर्दी हो रही है मारी जीवन शेली में भी निरंतर परिवर्तन हो रहा है हम अपने कार्या को करने के लिए अधिक हाधिक म अधिक मशीनों का nisज से लिएलंत गरते हैं जैसे कि अधिक यूजा श्रोतों के आवशकता होती है अता आवशक पूर्जा की पूर्थी के लिए उर्जा के गैर परंपरागत श्रोत को खोजने की आवशक्ता है कुछ गैर परंपरागत उर्जा के श्रोत सौर उर्जा सूरे की विकरण से प्राप्त उर्जा सौर उर्जा कहलाती है जिससे उश्मा तथा प्रकाश प्राप्त होता है सूरे का उत्पादन उश्मा तथा प्रकाश के रूप में होता है सौर उर्जा का केवल एक लगू भाग ही प्रित्वी के वायो मंडल की बाहिये पर्तों पर पहुँच पाता है इसका लगबग आधा भाग वायो मंडल से गुजरते समय अवशोशित हो जाता है तता शेश भाग प है इसी शेत्र के प्रतिदिन प्राप्ठ होने वाली सौरु ऊश का उसत्थ परिमांड चार से साथ किलोवाट पर आवर मीटर के स्कुयर के मीटर स्कुयर के बीच होता है सौरु तो यकि लाब staging इससे प्रदूशन नहीं होता है यह हमारे देश में प्रचुर मात्रह में उ भाति, यह मूल ले रहित है इसका वैवारे उप्योग किया जा सकता है सौर उर्जा की कुछ सीमाइं भी है अटी कि सत्याब पहुचने वाली सौर उर्जा धुंदली होती है अत्ता इसका पृत्य व्यू्प से उप्योग सीमित है ये पूरे समय समान मात्रा में सभी स्थानों पर उपलब्द नहीं होती है, रात्री में उपलब्द नहीं होती है, आकाश में बादर होने पर उपलब्द नहीं होती है सौर इस्थिरांग प्रिथ्वी के सता पर एक मीटर स्कूर छेत्रफल में प्रती सेकिन आप्तित होने वाली सौर उर्जा को ही सौर इस्थिरांग कहते हैं सौर उर्जा युक्तियों, युक्तियां वे युक्तियां जिनके प्रचालन के लिए सौर उर्जा का उपयोग होता है, सौर उर्जा युक्तियां कहलाती है, जैसे सौर कुकर, सौर पैनल, सौर सेल, आदी, सौर उर्जा की कुछ प्रमुख युक्तियां है, आईए देखते ह जाता है जिससे यह अधिक्तम सूर्य के विकिरणों को अफ्षोशन कर सके इस बॉक्स के उपर एक कांच की पतली आवरण होती है बॉक्स में एक समतल दर्पन को परावर्तक के रूप में लगा दिया जाता है कुछ सौर कूकर में अवतल दर्पन का उपयोग करके सूर्य की क या धीमी होती है अतर्प खान में पोशक तत्व नष्ट नहीं होती है यह एक समय में चार प्रकार के वेंजन पका सकता है। सौर कुकर की भी कुछ सीमाएं है, इसका प्रयोग आकाश में बादल होने पर या रात्री में नहीं किया जा सकता है, इसका उप्रयोग रोटियां बनाने या किसी खाने को तलने के लिए नहीं किया जा सकता है, सौर कुकर की दिशा समय समय पर परिवर्थित करनी पड़ती है 0.5 से 1.1 वोल्ट तक वोल्टा विक्सित होती है लगबग तता लगबग 0.7 वोल्ट विद्धुत उपन कर सकते हैं सौर सेल बनाने के लिए सिलिकॉन अर्थ चालक का उपयोग किया जाता है या वातावरिन के अनुकूल है तता कोई प्रदूशन उपन नहीं करता है इसको बनाने की प्रक्रिया बहुत महंगी होती है सौर सेल के उपयोग जो है देखते हैं सड़कों पर प्रकाश के लिए ट्राफिक सिगनल में तता पानी के पंपों में समुद्र इस्थित प्रकाश इस्तंभों को बिजली देने में दूरस्थ इस्थानों में रेडियो तता संग्णकों को प्रिचालित करने में कृतिम उपग्रहों में विदुद्ध प्रदान करने में और खिलोनों में सौर पैनल जब बहु सारे सौर सेलो को एक क्रम में संयोजित कर दिया जाता है तो सौर संयोजन सौर पैनल कहलाता है इससे प्राप्त विदुत वाहक बल का मान अधिक होता है तो धारा का मान भी अधिक प्राप्त होता है यह विवस्ता सौर पैनल कहलाती है इससे प्राप्त समुद्र एक नविकर्णी उर्जा का श्रोत हैं समुद्र से प्राप्ट उर्जा के अनेक प्रारूप है आए देखते हैं इसमें जौरी उर्जा टाइडल एनरजी घुर्णन गती करती प्रिथ्वी पर मुख्य रूप से चंद्रमा के गृत्वे खिचाव के कारण सागरों म किसी संकेन छेत्र पर बांध का निमान करके किया जाता है बांध के द्वार पर इस्तित तरवाइन जौरी उर्जा को विद्धूत उर्जा में रुपांत्रे कर देती हैं तरंग उर्जा वायू के कारण समुद्र की सता पर पानी में तरंगे उत्पन हो जाती है इन तरंग मासागरिय तापिय उर्जा समुंद्रों अत्वा मासागरों के प्रिष्ट का जल सूरे द्वारा तप्त हो जाता है जबकि इनके गहराई वाले भाग का जल अपिशक्रित थंडा होता है ताप में इस अंतर का उपयोग सागरिय तापिय उर्जा रुपांतरन विद्धुत सहीं अंतर में उर्जा प्राप्त करने के लिए किया जाता है OTC विद्धुत सहीं अंतर केवल तभी प्रचलित होते हैं जब मासागर के प्रिष्ट पर जल का ताप तथा दो किलोमेटर तक की गहराई पर जल के ताप में 20 डिग्री सेल्सिस का अंतर हो प्रिष्ट के तप्त जल का उप्योग अमोनिया जैसे वाश्वशील द्रवों को उबालने में किया जाता है भूमिगे परिवर्तनों के कारण भूप और पटी में गहराईयों पर तप्त छेत्रों में पिगलती चटाने उपर धकेल दी जाती है जो को छेत्रों में एकत्र हो जाती है इन छेत्रों को तप्त स्थल कहते हैं, जब भूमिगत जल इन तप्त स्थलों के संबर्ग में आता है तो भाप उत्पन होती है कभी-कभी इस तप्त जल को पृत्वी के प्रिश्ट से बहार निकालने के लिए निकास मार्ग मिल जाता है इस निकास मारगों को गरम चश्मात्वा उश्न श्रोत कहते हैं कभी-कभी ये भाप चट्टानों के बीच में फंस जाती है जहां इसका दाब अत्यधिक हो जाता है तब तिस्थलों तक पाइप डाल कर इस भाप को बाहा निकाल लिया जाता है उच दाब पर निकली ये भाप विद्धुद जनित्र की टर्बाइन को घुमाती है जिससे विद्धुद उत्पादन करते हैं इसके द्वारा विद्धुद उत्पादन की लागत अधिक नहीं है परन्तो ऐसे बहुत कम शित्र जहां वैपारी द्रिष्टी कोंड से उर्जा का दोहन करना वहवारिक है न्यूजिलेंड तता संयुक्त राजे अमेरिका में भूत आप ये उर्जा पर आधारित कई विद्धुद शक्ति संयंत्र कार कर रहे हैं प्रमाणों के नाभिक में संग्रहित उर्जा नाभिकिये उर्जा कहलाती है ये उर्जा नाभिकिये विक्राओं से मुक्त होती है नाभिक्य अभिक्रिया दो प्रकार की होती है नाभिक्य विखंडन इस विखंडन में भारी नाभिक का विखंडन दो या दो से अधिक छोटे भागों में हो जाता है इस विखंडन में असी मूर्जा उत्पन होती है या विखंडन धीमी गती के निट्रोनों को उस कराने पर होता है इस स्थान के अधार पर नाभिक्ये सहींंत्र विद्दुत उर्जा का उत्पादन करते हैं विखन्ड़ न भीक्रियीमे उपमुँक्त उर्जा विखंड़ न भीक्रिय क turning की छती होती है यह च्य ओलए हुआ दो या दो से अधिक हलके नाजित होकर एक भारी नाढिक बनाते हैं तो इस अभिक्रिया में बहुत अधिक अरप के चलिए नाजित होना चाहीं जाईंव आथ पंड़र कैल्विन अति ओचई definite करiej जंव कि एक लाख वायो मंदलिय दाप के बराबर होना चाहिए उर्जा का वातावरण पर प्रभाव किसी उर्जा को प्राप्त करने पर वातावरण को छती पहुँचती है तथा वातावरण का संतुलन भी विगड़ जाता है जीवाश में इंदन की तुला में वैकल्पिक शोतो से कम होती है उर्जा की बढ़ती खपत के पर्यावरण पर निम्न प्रभाव होंगे आए देखते हैं जीवाश में इंदन को जलाने पर अमलिय वर्षा की संभावनाय बढ़ेंगी जिससे पेड़ पौदे तथा फसले और खेती की भूमी प्रभावित होगी पानी में रहने वाले जीव जनतों पर विपरीत प्रभाव पड़ेगा जीवाश में इंदन के जलने पर हरित ग्रह प्रभाव की कार्बन डायोकसाइड गैस की मात्रा वातावरण में बढ़ जाएगी उर्जा के लिए वनों तथा पेडों की कटाई बढ़ने से मिट्टी में कटा उत्प पर विद्व कर देंगे नावकिये विद्वत्व थारों के निरमाण से वितवपर की मात्रा बढ़ती जा रही है हाइड़्ोजन बाम ताप नाविकिय अविक्रिया पर अधारित होता है हाइड्रोजन बम के क्रोड में यूरेनियम तथा प्लूटेनियम के विखंडन पर अधारित किसी नाविकिय बम को रख देते हैं यह नाबिकी अबम ऐसे पदार्थ में अंताह स्थापित किये जाते हैं जिनमें डिउटीरियम तथा लीथियम होते हैं जब इस नाबिकी अबम जो विखंडन पर अधारिते को अधिविस्पोटित करते हैं तो इस पदार्थ का ताप कुछ माइक्रो सेकिंड में 10,000 तक बढ होती है कारे करने की दर शक्ति कारे करने की दर या उर्जा रुपांतरन की दर को शक्ति कहते हैं यदि कोई करता टी समय में डबलू कारे करता है तो शक्ति बराबर कारे बट्टा में समय होता है शक्ति का मात्रक वाट है तथा वाट का प्रतिक डबलू है जबकि जेम्स व के समान में रखा गया है वाट शक्ति का छोटा मात्रक है वैवार में कीलो वाट या छीटेदर सवाइब करते हैं एक कीलो वाट बराबर होता है हजार वाट एक मेगा वाट होता है दस के पावर छे वाट sìä एक अशव शक्ती होता है 746 वाट साधानता मशीनों की शक्ती को अश्वी शक्ती से प्रदर्शित किया जाता है ये कुछ extra facts है यदि किसी पिंड पर बल लगाए और वे विस्थापित ना हो अर्था अतिस्थान परिवर्थित ना करे तब कोई कारे संपादित नहीं होता है उधारण दिवार को धकेले पर विस्थापन नहीं होने पर किया गया कारे शूने है किसी पिंड में उसकी गती अत्वा स्थिती के कारण कारे करने की जो शमता होती है पिंड की यांत्रिक उर्जा कहलाती है उर्जा का मात्रक भी कारे के मात्रक के समान ही जूल है इसे जे द्वारा व्यक्त किया जाता है, चुम्बक लोहे को अपनी और आकर्शित करती है तो चुम्बक में कार्य करने की शमता होती है चुम्बक की क्रियाविधी में संबलित उर्जा को चुम्बक की उर्जा कहते हैं हमारा पांचवा चैप्टर है गुरुत्वा कर्शन जिसमें हम पढ़ेंगे न्यूटन का गुरुत्वा कर्शन नियम गुरुत्व तथा मुक्त पतन द्रव्यमान तथा भार गुरुत्वे छेत्र ग्रह उपग्रह भार हींता पलायांचाल गुरुत्वा कर्शन देख सकते ह आप कक्छा कौन सी कखषाओंसे लिया गया है चलिए start करते हैं जब किसी वस्तु को उचाई से गिराया जाता है तो वा पृत्वी की और ही गिरती है इसके अत्रिक्त सभी ग्रह, सूरे के चारो और चक्र लगाते हैं चंद्रबा भी पृत्वी की परिकर्मा करता है। इन सभी अवस्थाओं में वस्तूओं पर, ग्रहों पर तथा चंद्रबा पर एक ही बल कारे करता है। जिसे गृत्वा कर्शन बल कहते हैं। गृत्वा कर्शन बल सदय वाकर्शन बल होता है। तथा उनके बीच की दूरी R हो तो उनके बीच गुरुत्वा कर्शन बल होता है यह हम देख सकते हैं फॉर्मूला F equals to Gm1 multiply Gm2 बटे में R का स्क्वार यहाँ G1 नियतांग है जिसे गुरुत्वा कर्शन नियतांग कहते हैं G का मान पिंडो की प्रकृति उनके द्रवेमान उनके मद्य की दूरी माध्यम समय आदिपर निर्भर नहीं करता है तथा ब्रह्मान के सभी पिंडो के लिए समान होता है अता इसे सरवात्रिक गुरुत्वा कर्शन नियतांग भी कहा जाता है G का मान हेन्री केवेंडिश ने सुग्राही तुला द्वारा ग्यात किया इसका मान 6.67 गुना में 10 की पावर माइनस 11 न्यूटन मीटर स्क्वेर किलोग्राम स्क्वेर होता है गुरुत्वा कर्शन नियतांग उस आकर्शन बल के बराबर होता है जो एक दूसरे से एकांग दूरी पर रखे एक कांग द्रव्यमान वाले दो कणों के बीच कारे करता है गुरुत्वा करशन के सरवात्रिक नियम का महत्व। गृत्वा कर्शन सरवात्रिक नियम अनेक ऐसी परिखटनाओं की सफलता पूर्व व्यक्षा करता है जो असंबध मानी जाती है उधारन के तौर पर है हमें पृत्वी से बांधे रखने वाला बल पृत्वी के चारोवर चंद्रमा की गती सूर्य के चारोवर ग्रहों की गती चंद्रमा तता सूर्य के कारण ज्वार भाटा गृत्व तता मुक्त पतन न्यूटन के गृत्वा कर्शन नियम के अनुसार गृत्वा कर्शन वय अकर्शन बल है जो किनी दो वस्तूओं के बीच कारे करता है यदि इन वस्तूओं में एक वस्तूओं पदात हो तो गृत् प्रित्वी के गुरुत्वा कर्शन बल के कारण गिरती है तो वस्तुओं की ऐसी गति मुक्त पतन कहलाती है प्रित्वी का गुरुत्वे त्वरण जब कोई वस्तु प्रित्वी के और मुक्त रूप से छोड़ी जाती है तो वह प्रित्वी के गुरुत्वा के कारण नीचे त्वरण कहते हैं, इसे जी से प्रदर्शित करते हैं, small g से, प्रित्वी के गुर्त्वे त्वरण के मान में परिवर्तन, जी का प्रमानिक मान 9.8 मीटर सेंटी मीटर स्क्वार होता है, ये मान समूंद्र तल तथा 45 डिगरी अक्षांस पर होता है, जी के मान में कुछ परिव प्रित्वी के केंद्र पर जी का मन 4 present हो जाता है, गुर्त्वे त्वरण जी का मन धृूओ पर अधिख्तम तथा घुमाद्दे रेखा पर नियूंतम होता है, ये मान प्रित्वी अपने अक्ष्स के पारित अपने तेजी से घुमने प्रार्णम कर दे तो जी का मन घट जा यदि प्रित्वी वर्तमान में 17 गुना अधिक तेजी से घूमने लगे तो भूमध्य रेखा पर रखी वस्तु का भार शूर्ने प्रतीत होने लगेगा यदि प्रित्वी का द्रव्यमान M और त्रेज्या R हो तो प्रित्वी की सता पर या उससे कुछ उचाई पर ड्रव्यमान की वस्तु पर निटन के गुरत्व कशनियम के दॉसाद प्रित्वी पर लगाए जाने वाला बल गुर्तव बल होगा capital F equals to capital G capital M small m बटे में capital R का square यह वस्तु की प्रिथवी के केंद्र से दूरी लगबग यहां वस्तु से प्रिथवी केंद्र से दूरी लगबग प्रिथवी की त्रिज्या के बराबर मानी जा सकती है यह देख सकते हैं यदि गुरुत्वे त्वरण small g हो तो न्यूटन की गति के दूतिय नियम से F equals to द्रव्य मान M multiply त्वरण मतलब G होता है समीकरण 1 वा समीकरण 2 से फिर हम यह ऐसे निकालते हैं अन्तिता गुरुत्वे त्वरण G के मान का परिकरण करने के लिए उपरोग समीकरण में Capital G M तथा R के मान रखने होंगे जैसे कि इसमें दिया गया है G का नियतांक M का भी और R का भी और उसके बाद हम यह solve कर लेंगे तो यह आप देख सकते हैं एक मेज़र इसक पर अता पृत्वी का गुरुत्वे त्वरण का मान आ जाएगा 9.8 मीटर माइनस स्क्वेर अता गुरुत्वे त्वरण G का मान किसी वस्तू के द्रव्यमान M पर निर्भर नहीं करता है यदि निर्वात में एक भारी एवं एक हलकी वस्तू को साथ साथ गिराया जाए तो दोनों वस्तूए एक साथ जमीन पर गिरती हैं इसे गैलिलियो ने पीसा की मिनार से दो भिन भार की गेंदों को गिरा कर सिद किया था द्रव्यमान तथा भार द्रवेमान तता भार का वर्णन निम्द प्रकार से है किसी वस्तु में पदार्थ का परिमान ही उसका द्रवेमान कहलाता है यह एक अदिसराशी है इसका मान नियत रहता है इसका ऐसाई मातरक किलोग्राम होता है भार, पृत्वी जिस बल से किसी वस्तु को अपने केंद्र की और अकर्शित करती है तो वै उस वस्तु का भार कहलाता है या वस्तु पर पृत्वी का अकर्शन बल वस्तु का भार कहलाता है भार नापने के लिए जो फॉर्मुला हम इस्तमाल करते हैं वैं ये वस्तु का दुरवयमान गुणा में गुरूत्वे त्व़न इसका मातरक न्यूटन होता है भार एक बल है जो उर्धवाधर दिशा में नीचे की और लगता है इसलिए इसमें परिमान तता दिशा दोनों होते हैं एक किलोग्राम द्रवयमान की वस्तु का भार होता है, एक किलोग्राम multiply 9.8 meter या centimeter square, equal to कितना हो जाता है, सेम भी चीज, 9.8 newton, किसी वस्तु का चंद्रमा पर भार, चंद्रमा पर किसी वस्तु का भार वह बल है, जिससे चंद्रमा उस वस्तु को अपनी और आकर्शित करता है चंद्रमा का द्रवयमान पृत्वी से कम है, इस कारण चंद्रमा वस्तु उपर कम आकर्शन बल लगाता है, चंद्रमा का गुरुत्वी त्वरन पृत्वी की तुलना में 1.6 होता है, अता इसकी वस्तु का चंद्रमा पर भार, 1.6 गुना में वस्तु का पृत्वी पर भा बराबर नहीं होता इस इस्थिति में व्यक्ति पर लगे प्रितिक्रिया बलको उसका अभासी भार कहते हैं जब द्रव्यमान M की वस्तु जो लिफ्ट में इस्थित है तब निम्न इस्थितियां होती है आए देखते हैं इस्थिर लिफ्ट में व्यक्ति का अभासी भार उसक बढ़ा हुआ प्रतीत होगा, नियत त्वरन से नीचे की और गतिमान लिफ्ट में वैक्ति का भासी भार, वास्तिविक भार से घटा हुआ प्रतीत होगा घुरूत्वीय बल, किसी पिंड के चारो और का वै छेतर जिसमें अन्य पिंडो दवारा उसके घुरूत्वा कर्शन बल का अनुभव किया जा सकता है, उसे घुरूत्वे छेतर कहते हैं गुरुत्वे शेत्र के किसी बिंदू पर गुरुत्वे शेत्र की तीवरता उस बिंदू पर एक आंक द्रव्यमान के पिंड पर लगने वाले गुरुत्वे बलके बराबर होती है इसका मात्रक न्यूटन बट एक किलोग्राम या मीटर सेंटी मीटर स्क्वेर है यह एक सदिस राश्य है जिसकी दिशा सदय वो स्पिंड के गुरुत्वे केंद्र की और होती है गुरुत्वे विभव एकांग द्रव्यमान को अनंत से गुरुत्वे शेत्र में किसी गुरुत्वे श्थितिज उर्जा कहलाता है गुरुत्वे श्थितिज उर्जा सदय वरिणात्मक होती है ग्रह सूर्य के चारों और अपनी निश्य दिर्ग विताकार कक्षाओं में परिक्रमा करने वाले आकाशिय पिंड को ग्रह कहते हैं कैपलर के ग्रह ये गति तीन नियम विद्पन किये जो कि इस प्रकार है प्रथम नियम है प्रते ग्रह सूर्य के चारों और एक देर्ग विताकार कक्षा में घूमते हैं तता सूर्य इसके फोकस पर इस्थित होता है इसे कक्षाओं का नियम भी कहा जाता है जैसा कि इस चित्र में दिखाया गया है दुत्तिय नियम सूरे तथा ग्रह को मिलाने वाली रेखा समान समय में समान छेत्रफल तै करती है इसे छेत्रफलों का नियम law of areas भी कहा जाता है इस प्रकार यदि A से B तक गती करने में लगा समय C से D तक गती करने में लगे समय के बराबर हो तो छेत्रफल OAB तथा छेत्रफल OCD बराबर होंगे तृतिय नियम सूरे के किसी ग्रह की औसा दूरी R का घन उस ग्रह के सूरे के परिता परिक्रमन काल के वर्ग के समानुपाती होता है इसे अवर्थ कालों का नियम भी कहा जाता है इसे निम्ड प्रकार से व्यक्त किया जाता है यह हम देख सकते हैं और क्यूब बटे में टीक स्कूरर इकोस्टू स्थिरांक यह इस तरह से भी हम देख सकते हैं यह थोड़ा सा इरेज हो गया है लेकिन आप शब्दों पर ध्यान दीजेगा ग्रहों की गती की व्यक्ष्या करने के लिए कैपलर ने कोई सिधान प्रस्तूत नहीं किया न्यूटन ने दिखाया कि ग्रहों की गती का कारण वह गृत्वा बल है जो सूरे उन पर लगाता है उप ग्रह कुछ आकाशिये पिंट जो ग्रहों की परिक्रमा करते हैं उपग्रह कहलाते हैं चंद्रमा पृत्वी का प्राकृतिक उपग्रह उपग्रह की कक्षिये चाल उपग्रह अपनी वित्यकार कक्षा में ग्रह के चारों और जिस नियुनतम चाल से परिक्रमा करती है वह चाल उप अप ग्रह के द्र विमाना पर निर्वर नहीं करती है का मुद्यू वित्विकशी चेद्व अपनी कख्षा में काज्या हैं उपग्रह की परिक्रमन काल केवल ग्रह की सता से उचाई पर निर्वर करता है अर्थाथ उपग्रह प्रित्वी के तल से जितना दूर होगा उसका परिक्रमन काल उतना ही अधिक होगा उपग्रह का परिक्रमन काल उसके द्रव्यमान पर निर्भर नहीं करता है उपग्रह की कुल उर्जा किसी ग्रह के परिता परिक्रमन करते उपग्रह में स्थितिज उर्जा तथा गतिज उर्जा दोनों प्रकार की उर्जाएं होती है उपग्रह की उर्जा के गुरुत्वे शेत्र में इस्थिती के कारण होती है जबकि गतिज उर्जा उपग्रह की गतिशी लवस्था की कारण होती है उपग्रह की गुरुत्वे स्थितिज उर्जा वा गतिज उर्जा के योग को उसकी कुल उर्जा कहते है माना की ग्रह का द्रव्यमान capital M तथा 13 गैपिटल R है यदि उपग्रह का द्रव्यमान small n तथा उसकी गुर्टवे इस्तिति उर्जा क्या होगी ये G minus G capital G M और small n equals to R यदि उपग्रह की कक्षिये चाल V होगी तो इसका formula होगा ये आप देख सकते हैं अता उपग्रह की कुल जो उर्जा होगी वो हमारी इया जाएगी उपग्रह की कुल सदय भरिनात्मक होती है यही कारण है कि किसी गरह के चारो और परिक्रमन करता हूँ उपग्रह अपनी कक्षा से बध रहता है उपग्रह की बंधन उर्जा, किसी उपग्रह को अपनी कक्षा से पलायन करने के लिए आवशक नियूंतम उर्जा ही बंधन उर्जा कहलाती है उपग्रह की बंधन उर्जा, E equals होता है, capital G, M और small m बटे में 2R कृतिम उपग्रह, मानाव निर्मित ऐसे पिंट जो पृत्वी के चारो और परिक्रमा करते हैं, कृतिम उपग्रह कहलाते हैं, भू इस्तिर अथवा तुल्ले काली उपग्रह, पृत्वी का एक ऐसा उपग्रह, जिसका परिक्रमन काल पृत्वी के अपने अक्ष पर परिक्र की और वामा वर्त दिशह में गती करता है इस भू इस्थिर उपग्रय की कख्षा का तल पृतिवी के केंद से गुजरने वाले रेखिये तल होता है इसका उपयोग दूर दर्शन के छेत्र में बहुतायत से होता है भू इस्थिर अथवा तुल्ले काली उपग्रय की लगण देशम लव एक किलोमीटर होती है यह उपग्रय प्रिथवी के विशुवत तल में पश्चियम से पूर्व की और प्रिथवी की परिक्रमा करते हैं यह उपग्रय प्रिथवी तल से 35,830 किलोमीटर की उचाई पर 22,00 किलोमेटर तिरिजह की कक्षा में प्रित्वी क वे उब ग्रह जो प्रित्वा फ़ित' के चारों को सबनी द्रुविय उपग्रह के सता से 500 किलोमेटर की दूरी पर स्थित होते हैं इसी कारण यह दूर्शमवैदी उपग्रह भी कहलाते हैं ये उपग्रह प्रित्वी के घुणनन गती के विपरीत गती करते हैं इनका परिक्रमन काल लगबग 100 मिनट होता है दुरुवी उपग्रह की कक्षा की दिशा उत्तर दक्षिन होती है जबकि प्रित्वी अपनी अक्ष पर पशिम से पूर्व की और घुणनन करती है प्रित्वी के चारों और दुरुवी और विशुवती कक्षाएं इन उपग्रहों का प्रछेपन, दुरुवी उपग्रह प्रचेपन मान द्वारा किया जाता है इनका उपव्योग मौसम संबंदी भविश्यवानिय तथा प्रित्वी की सता के अंदर खनिज पदार्थो आदी की खोज के लिए किया जाता है भारत दुरा प्रचेपित धुरुवी उपग्रह इंडियन अर्थ रिसोर्स से सेटेलाइट है कृतिम उपगरों के उपव्योग अंत्रिक्ष में इस्थित वायू मंडल की विविन परतों के अध्यन में प्रित्वी की आंत्रिक सता के अध्यन में प्रित्वी की सता के अंदर खनिज पदार्थों की खोज में मौसम संबंदी सूचनाएं के अत्रित करने में भार हीनता किसी वस्तु का भार वह बल है जिस बल से पित्वी उसे अपनी और आकर्शित करती है किसी वस्तु के भार का अनुभव उस वस्तु के संपर्क में रखी गई अन्य वस्तु द्वारे लगाए गई प्रतिक्रिया बल के कारण होता है जब कोई वस्तु किसी तल पर खड़ा होता है तो उसके भार के कारण तल पर नीचे की और एक बल कारे करता है इस बल के कारण तल वैक्तिक भार के ठीक ब्राबर प्रतिक्रिया बल की ऊपर बल ऊपर कि ओर लगता है यदि किसी परिस्तिती प्रतिक्रिय शूनिह सब्सक्रील में और फ्राइने लिए सब्सक्राय। के नीचे गिरते समय हमें भार हींता का नुभव होता है जब कोई उपग्रय प्रित्वी के पारिता के परिता अपनी कक्षा में परिक्रमन करता है तो उसके भीतर की प्रितेक वस्तु प्रित्वी के केंद्र की और त्वरित गति से गतिशील होती है तता इस गति का त्वरण वेग है जिससे किसी वस्तु को उपर के और फेके जाने पर प्रिथिवी के गृत्वा कर्शन छेत्र से बाहर चली जाए और पुना वापस ना लोटे पलायन चाल का मान प्रछेपित वस्तु के द्रवेमान पर निर्वर नहीं करता है बलकि उसके स्थान पर उस ग्रह के द्र वेमान वर त्रिज्या पर निर्वर करता है जिसकी सता को प्रछेपित किया जाता है प्रिथिवी की सता पर पलायन चाल का मान 11.2 किलो मेटर से होता है चंद्रमाग पर पलायन चाल का मान 2.3 किलो मेटर होता है इसलिए वहां वायू मंडल नहीं पाया जाता है यदि है कि कक्षिये चाल अंडरूट दो गुनी हो जाए तो वे उपग्रय अपनी कक्षा को छोड़कर पृत्वी के गुरुत्वे शेत्र से बाहर पलायन कर जाएगा कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स है गुरुत्वे इस्थिरांक जी का मान पृत्वी पर सभी जगों संपूर्ण ब्रह्मान में एक समान है साधार्ण ड्रव्यमान वाली वस्तू की बीच लगने वाला गुरुत्वे बल अत्यान दुर्बल होता है पृत्वी के कारण लगने वाले अधिक होगा उस वस्तू का जड़त का मान भी उतना ही अधिक होगा वस्तू का भार उसके द्रव्यमान के समानुपाति होता है पृत्वी के अलग-अलग भागों के लिए वस्तू का भार अलग-अलग होगा क्यूंकि अलग-अलग भागों के लिए गुरुत्वे तवरण स्मॉल जी का मान अलग-अलग होगा गती के तीसरे नियम के अनुसार मशीन पर खड़े लड़के के भार के बराबर उपर की तरफ प्रतिक्रिया होती है गुर्त्य छेत्र में मुक्त रूप से गिर्ती हुई वस्तू हमारा अगला चेप्टर है पदार्त के यांत्रिक उपकर्ण